लूका रचित सूसमचार अध्याए एक इसलिए कि बहुतों ने उन बातों का जो हमारे बीच में बीती हैं, इतिहास लिखने में हाथ लगाया है। जैसा कि उन्होंने जो पहले ही से इन बातों के देखने वाले और बचन के सेवक थे, हम तक पहुँचाया। इसलिए हे श्रीमान थ्यूपलिस, मुझे भी ये उचित लगा कि उन सब बातों का संपूर्ण हाल आरंब से ही ठीक ठाक जाच करके उन्हें तेरे लिए क्रमा नुसार लिखूं, कि तु ये जान ले कि वे बातें जिनकी तुने शिक्षा पाई है, कैसी अटल हैं। यहोदियों के राजा हेरोदेश के समय, अभिया के दल में जकर्या नाम का एक याजक था। उसकी पत्नी हारून के वंश की थी, जिसका नाम इली शिबा था। और वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे, और प्रभू की सारी आज्याओं और विधियों पर निर्दोष चलते थे। उनके कोई भी संतान ना थे, क्योंकि इली शिबा बांच थी और वे दोनों बुढ़े थे। जब वो अपने दल की पारी पर परमेश्वर के सामने याजक का काम करता था, तो याजकों की रिती के अनुसार उसके नाम पर चिठी निकली कि प्रभू के मंदिर में जाकर धूप जलाए। स्वर्दूद ने उससे कहा, हे जकरिया, भैवीत ना हो, क्योंकि तेरी प्रात्ना सुन ली गई है, और तेरी पत्नी इलश्वा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन होगा, और तू उसका नाम युहना रखना, तुझे आनंद और हर्श होगा, और बहुत लोग उसके जन के कारण आनंदित होंगे, वो प्रभू के सामने महान होगा, वो दाखरस और मदीरा कभी न पियेगा, और अपनी माता के गर्वी से बवत्र आत्मा से परिपून हो जाएगा, वो इस्राइलियों में से बहुतों को उनके प्रभू पर मेश्व की ओर फेरेगा, और एलिया की आत्मा और सामर्त में होक उसके आगे आगे चलेगा, कि पित्रों का मन लड़के वालों की ओर फेर दे, और आग्या ना मानने वालों को धर्मियों की समझ पर लाए, और प्रभू के लिए एक योग की प्रजा तयार करे जकरिया ने स्वर्गदूद से पूछा ये मैं कैसे जानूँ, मैं तो बूड़ा हूँ, और मेरी पत्नी भी बूड़ी हो गही है स्वर्गदूद ने उसको उत्तर दिया मैं विब्राहिल हूँ, जो परमेशर के सामने खड़ा रहता हूँ और मैं तुझ से बाते करने और तुझे ये सुसमाचार सुनाने को फेजा गया हूँ और देख, जिस दिन तक ये बाते पूरी ना हो ले, उस दिन तक तु मौन रहेगा और बोलना सकेगा, क्योंकि तुने मेरी बातों की, जो अपने सेमे पर पूरी होंगी पती थी ना की लोग जकर्या की बात चोते रहे और अचंभा करने लगे, क्यों उसे मंदिर में ऐसी देर क्यों लगी जब वो बाहर आया, तो उनसे बोलना सका सोबे जान गए, कि उसने मंदिर में कोई दर्शन पाया है और वो उनसे संकेत करता रहा, और गुंगा रहा जब उसकी सेवा के दिन पूरे हुए, तो वो अपने घर चला गया इन दिनों के बाद उसकी पतनी इली शिबा गरववती हुई और पांच महीने तक अपने आपको ये कहकर छिपाई रखा, कि मनुश्यों में मेरा अपमान दूर करने के लिए, प्रभों ने इन दिनों में प्रभादरश्री करके मेरे लिए ऐसा किया है चटवे महीने में परमेश्वर की ओर से जिबराईल स्वर्ग दूर्थ गलील के नासरत नगर में एक कुआरी के पास भीजा गया जिसकी मंगनी यूसुफ नाम दाउद के घराने के एक पुरुष से हुई थी उस कुआरी का नाम मरियम था स्वर्ग दूर्थ ने उसके पास भीतर आकर कहा आनंद और जै तेरी हुँ जिस पर इश्वर का अनुगह हुआ है प्रभू तेरे साथ है वो उस वचन से बहुत घबरा गई और सोचने लगी ये किस प्रकार का अभिवादन है स्वर्ग दूर्थ ने उससे कहा हे मरियम भैवीत ना हो क्योंकि परमेश्व का अनुगह तुझ पर हुआ है और देख तु गर्वती होगी और तेरी एक पुत्र उत्पन होगा उसका नाम येश्यू रखना वो महान होगा और परमपरधान का पुत्र कहलाएगा और प्रभू परमेश्व उसके पूरवज दावुद का सिहासन उसको देगा और वो याकूब के घराने पर सदा राजी करेगा और उसके राजी का अंद ना होगा मरियम ने स्वर्ग दूद से कहा यह क्यों कर होगा मैं तो पुरुष को जानती ही नहीं स्वर्ग दूद ने उसको उत्तर दिया पवित्र आत्मा तुझ पर उत्रेगा और परमपरधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी इसलिए वो पवित्र जो उत्पन होने वाला है परमेश्य का पुत्र कहलाएगा और देख तेरी कुटम्बली इलिश्वा के भी बुड़ापे में पुत्र होने वाला है यह उसका जो बांज कहलाती थी छटमा महिना है क्योंकि जो वजन परमेश्य की ओर से होता है वो प्रभाव रहित नहीं होता मरियम ने कहा देख मैं प्रभु की दासी हूँ मुझे तेरे वजन की अनुसार हो तब स्वर्ख दूद उसके पास से चला गया उन दिनों में मरियम उठकर शीगरी पहड़ी देश में यहुदा के एक नगर को गई और जकर यहा के गहर में जाकर उस ने इली शीबा को नमस्कार किया जोही इली शीबा ने मरियम का नमस्कार सुना तियोही बच्चा उसके पेट में उछला और इली शीबा पवित्र आत्मा से परिपूरुन हो गई और उसने बड़े शब्द से पुकार कर कहा तूस्त्रियों में धन्य है तेरे पेट का पल धन्य है ये अनुग्रे मुझ पर कहां से हुआ कि मेरे प्रभो की माता मेरे पास आई देख जो ही तेरे नवसकार का शब्द मेरे कानों में पड़ा त्यों ही बच्चा मेरे पेट में अनंद से उचल पड़ा धन्य है वो जिसने विश्वास किया कि जू हो पाते प्रभु की ओर से उस से कही गई वो पूरी होगी तब मर्यम ने कहा मेरा प्राण प्रभु की बढ़ाई करता है और मेरी आत्मा मेरे उधार करने वाले परमेश्वर से आनंदित हुई क्योंकि उसने अपनी दासी की दीनता पर द्रिश्टी की है इसलिए देखो अपसे योग योग के लोग मुझे धन्ने कहेंगे क्योंकि उस शक्ति मानने मेरे लिए बड़े बड़े काम किये है उसका नाम पवित्र है और उसकी दया उन पर जो उससे डरते हैं पीडी से पीडी तक बनी रहती है उसने अपना भुचबल दिखाया और जो अपने आपको बड़ा समझते थे उन्हें तितर बितर किया उसने बलवानों को सिंघासनों से गिरा दिया और दीनों को उँचा किया उसने भूखों को अच्छी वस्तूं से त्रिप्त किया और धनवानों को छूचे हाथ निकाल दिया उसने अपनी सेवक इसराइल को संभाल लिया कि अपनी उस्ताया को स्मर्ण करे जो इब्राहिम और उसके वंश पर सदा रहीगी जैसा उसने हमारे बाप दादों से कहा था मर्यम लगभग तीन महीने उसके साथ रहकर अपने घर लोटाए तब इली शिबा के प्रसव का समय पूरा हुआ और वो पुत्र जनी उसके पडोसी और कुटुमबी ये सुनकर के प्रभू ने उस पर बड़ी दया की है उसके साथ आनंदित हुए और ऐसा हुआ कि आठवे दिन वे बालक का खत्ना करने आए और उसका नाम उसके पिता के नाम पर जकर्यार रखने लगे उसकी माता ने उत्तर दिया नहीं उसका नाम युहन्ना रखा जाए उन्होंने उससे कहा तेरे कुटुम में किसी का ये नाम नहीं है तब उन्होंने उसके पिता से संकेत करके पूछा तू उसका क्या नाम रखना चाहता है और उसने लिखने की पट्टी मंगा कर लिख दिया उसका नाम यूहन्ना है इस पर सभों ने अचमभा किया तब उसका मूँ और जीब खुल गई और वो बोलने और परमेश्वर का धन्यवात करने लगा और उसके आसपास के सब रहने वालों पर भैचा गया और उन सब बातों की चर्चा यहूदिया के सारे पहाड़ी देश मे पहल गई सब सुनने वालों ने अपने अपने मन में विचार करके कहा प्रभू इस्राइल का परमेश्वर धन्य हो उसने अपने लोगों पर दिश्टी की और उनका छुटकारा किया है और अपने सेवक डाउद के घराने में हमारे लिए एक उद्दार का सेम निकाला है जै अर्थात हमारे शत्रूं से और हमारे सब बैरियों के हाथ से हमारा उद्दार किया है कि हमारे बाप दादों पर दया करके अपने पवित्र वाचा का स्वरन करें और वो शपत जो उसने हमारे पिता इब्राहीम से खाई थी कि वो हमें ये देगा कि हम अपने शत्रों के हाथ से छूट कर उसके सामने पवित्रता और धार्मिक्ता से जीवन भर निडर रहकर उसकी सेवा करते रहे और तू हे बालक परम प्रधान का भविश्य द्वक्ता कहलाएगा क्योंकि तू प्रभु के मार्ग तैयार करने के लिए उसके आगे आगे चलेगा कि उसके लोगों को उद्धार का ज्यान दे जो उनके पापों की शमा से प्राप्त होता ये हमारे परमेश्वर की उसी बड़ी करुणा से होगा जिसके कारण उपर से हम पर भोर का प्रकाश उदै होगा कि अंधिकार और मृत्यू की चाया में बैठने वालों को जोती दे और हमारे पाउं को कुशल के मार्ग में सीधे चलाए और वो बालक बढ़ था और आत्मा में बलवन्त होता गया और इस्राइल पर प्रकट होने के दिन तक जंगलों में रहा अध्याय दो उन दिनों में आगुस्तुस कैसर की ओर से आग्या निकली के सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं ये पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब क्यूरिनियस सूरिया का हाकिम था तब सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए सो यूसुफ भी इसलिए के वो दाउद के घराने और वंच का था गलील के नासरत नगर से यहूदिया में दाउद के नगर बैतलहम को गया के अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो गर्भवती थी नाम लिखवाए उनके वहां रहते हुए उसके जनने के दिन पूरे हुए वो अपना पहिलोठा पुत्र जनी और उसे कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा क्योंकि उनके लिए सराय में जगे ना थी उस देश में अनेक गडरिये थे जो रात को मैदान में रहकर अपने जुंड का पहरा देते थे और प्रभू का एक दूत उनके पास आख़डा हुआ और प्रभू का तेज उनके चारों और चमका वे बहुत तर गए स्वर्ग दूत ने उनसे कहा मत दरो क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंग का सुसमाचार सुनाता हूँ जो सब लोगों के लिए होगा आज दाओत के नगर में तुम्हा के लिए एक उदार करता जन्मा है और यही मसी दभू है और इसका तुम्हारे लिए ये पता है कि तुम एक बाला को कपड़े में लिपता हुआ और चण्डी में पढ़ा पाओगे तब एका एक उस स्वर्ग दूत के साथ स्वर्ग दूतों का दल परमेश्वर की स्थुती करते हुए और यह कहते हुए दिखाई दिया आकाश में परमेश्वर की महिमा और परत्री पर उन मनुश्व में जिन से वो प्रसंद है शाम भी हो जब स्वर्ग दूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए तो गडेरियों ने आपस में कहा हाओ हम बैठले हैं जाकर ये बात जो हुई है और जिसे प्रभू ने हमें बताया है देखें और उन्होंने तुरंत जाकर मरियम और यूसुफ को और चरनी में उस बालक को पड़ा देखा इन्हें देखकर उन्होंने वो बात जो इस बालक के विशे में उनसे कही गई थी प्रकट की और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गड़ेरियों ने उनसे कही आश्चरे किया परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही और गड़रिये जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब सुनकर और देखकर परमेश्वर की महिमा और स्तुति करते हुए लोट गए जब आठ दिन उनके शुद्ध होने के दिन पूरे हुए तो वे उसे यरूशले में ले गए कि प्रभू के सामने लाए जैसा कि प्रभू की ववस्था में लिखा है कि हर एक पहिलोठा प्रभू के लिए पवित्र ठहरेगा और प्रभू की ववस्था के वचन के अनुसार पंडुकों का एक जोडा या कबूतर के दो बच्चे लाकर बलिदान करें और देखो यरूशले में शमोन नाम एक मनुश्य था वो मनुश्य धर्मी और भक्त था और इस्राइल की शान्ति की बाट चो रहा था और पवित्र आत्मा उस पर था पवित्र आत्मा से उसको चितामनी हुई थी कि जब तक वो प्रभू के मसीः को देखना लेगा तब तक मृत्यू को न देखेगा वो आत्मा के सिखाने से मंदिर में आया और जब मात्य पिता उस बालक येशू को भीतर लाए कि उसके लिए विवस्ता के रीती के अनुसार करें तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और परमेश्वर का धन्यवाद करके कहा हे स्वामी आप तु अपने धास को अपने वचन के अनुसार शांती से विदा करता है क्योंकि मेरी आँखों ने तेरे उधार को देख लिया है जिसे तुने सब देशों के लोगों के सामने तयार किया है कि वह अन्यजातियों को प्रकाश देने के लिए च्योती और तेरे निश लोग इसराइल की महीमा हो और उसका पिता और उसकी माता इन बातों से जो उसकी विशे में कही जाती थी आश्चरे करते थे तब शमून ने उनको आशीश दे कर उसकी माता मरियम से कहा देख वह तो इसराइल में भहतों के गिरने और उटने के लिए और एक ऐसा चिन होने के लिए ठैराया गया है जिसके विरोध में बाते कहीं जाएंगी वरन तेरा प्रान भी तलवार से आर पार छिट जाएगा इससे बहुत हिर्दयों के विचार फ्रगट होंगे और अशेर के गोत्र में से हन्ना नाम फनुवल की बेटी एक भविश्य द्विक्तिन थी वो बहुत बूड़ी थी और प्या होने के बाद साथ वर्ष अपने पती के साथ रह पाई थी वो 84 वर्ष से विद्वा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी पर उपवास और प्रार्थना करके रात दिन उपासना किया करती थी और वो उस घड़ी वहां आकर प्रभू का धन्यवाद करने लगी और उन सबहों से जो यरूशलेम के चुटकारे की बाट जोहते थे उसके विशे में बातें करने लगी और जब वे प्रभू की ववस्था के अनुसार सब कुछ निपटा चुके तो गलील में अपने नगर नासरत को फिर चले गए और बालक बढ़ता और बलवन्त होता और बुद्धी से परिपूर्ण होता गया और परमेश्वर का अनुग्रह उस पर था उसके माता पिता प्रती वर्ष फसे के पर्भ में यरूशलेम को जाया करते थे जब वो बारा वर्ष का हुआ तो वे पर्भ की रिती के अनुशार यरूशलेम को गए और जब वे उन दिनों को पूरा करके लोटने लगे तो वो लड़का यीशू यरूशलेम में रह गया ये उसके माता पिता नहीं जानते थे वे ये समझ करके वो और यातियों के साथ होगा एक दिन का पड़ाव निकल गए और उसे अपने कुटुम्बियों और जान पहचानों में ढूणने लगे पर जब नहीं मिला तो ढूणते ढूणते यरूशलेम को फिर लोट गए तीन दिन के बाद उन्होंने उसे मंदिर में उपदेशकों के बीच में बैठे उनकी सुनते और उनसे प्रशन करते हुए पाया और जितने उसकी सुन रहे थे वे सब उसकी समझ और उसके उत्तरों से चकित थे तब वे उसे देखकर चकित हुए और उसकी माता ने उससे कहा ए पुत्र तुने हमसे क्यों ऐसा वेवहार किया देख तेरा पिता और मैं कुड़ते हुए तुझे ढूनते थे उसने उनसे कहा तुम मुझे क्यों ढूनते थे क्या नहीं जानती कि मुझे अपने पिता के भवन में होना आवश्यक है परंतु जो बात उसने उनसे कही उन्होंने उसे नहीं समझा तब वो उनके साथ गया और नासरत में आया और उनके वश में रहा और उसकी माता ने ये सब बातें अपने मन में रखी और येशु बुद्धी और डील डॉल में और परमेश्वर और मनुश्चों के अनुग्रह में बढ़ता गया। अध्याय तीन तिबिरियुस कैसर के राज्ये के पंद्रवे वर्ष में जब पुंतियुस पीलातुस यहूदिया का हाकिम था और गलील में हैरोदेस नाम चौथाई का इतूरिया और त्रिखोनितिस में उसका भाई फिलिपुस और अभी लेने में लिसा नियास चौथाई के उस समय परमेश्वर का वचन जंगल में जकरिया के पुत्र यूहन्ना के पास पहुँचा और वो यर्दन के आसपास के सारे देश में आकर पापों की क्षमा के लिए मन फिराव के बब्तिस्मा का प्रचार करने लगा जैसे यशाया भविश्य द्विक्ता के कहे हुए वचनों की पुस्तक में लिखा है कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है प्रभू का मार्ग तयार करो उसकी सड़कें सीधी बनाओ हर एक खाटी भर दी जाएगी और हर एक पहाड और टीला नीचा किया जाएगा और जो टेड़ा है सीधा और जो उंचा नीचा है वो चौरस मार्ग बनेगा और हर प्राणी परमेश्वर के उद्धार को देखेगा जो भीड की भीड उससे बप्तिस्मा लेने को निकल कर आती थी उससे वो कहता था हे साथ के बच्चों तुम्हें किसने जटा दिया कि आने वाले क्रोज से भागो सो मन फिराओ के योग्य फल लाओ और अपने अपने मन में ये ना सोचो कि हमारा पिता इब्रहिम है क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि परमेश्वर इन पत्थरों से इब्रहिम के लिए संतान उत्पन कर सकता है और अब ही कुलहाडा पेडों की जड़ पर धरा है इसलिए जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में जोका जाता है लोगों ने उससे पूछा तो हम क्या करें उसने उन्हें उत्तर दिया जिसके पास दो कुर्ते हो वो उसके साथ जिसके पास नहीं है बाट ले और जिसके पास भोजन हो वो भी ऐसा ही करें और महसूल लेने वाले भी बक्तिस्मा लेने आये और उससे पूछा ए गुरू हम क्या करें उसने उनसे कहा जो तुम्हारे लिए ठहराया गया है उससे अधिक न लेना और सिपाईयों ने भी उससे ये पूछा हम क्या करें उसने उनसे कहा किसी पर उपद्रव न करना और न जुटा दोश लगाना और अपनी मज़दूरी पर संतोश करना जब लोग आस लगाये हुए थे और सब अपने अपने मन में युहन्ना के विशे में विचार कर रहे थे कि क्या यही मसीष तो नहीं है तब युहन्ना ने उन सब से कहा उस आग में जो भुजने की नहीं चला देगा सो वो बहुत सी शिक्षा दे दे कर लोगों को सुसमाचार सुनाता रहा परंतु उसने चौथाई देश के राजा हेरो देश को उसके भाई फिलिपुस की पतनी हेरो दियास के विशे और सब को करमों के विशे में जो उसने किये थे उलाहना दिया इसलिए हेरो देश ने उन सब से बढ़कर ये को करम भी किया कि युहन्ना को बंधे ग्रिह में डाल दिया जब सब लोगों ने बप्तिस्मा लिया और यिशु भी बप्तिस्मा लेकर प्राथना कर रहा था तो आकाश खुल गया और पवित्र आत्मा कबूतर के रूप में उस पर उत्रा और ये आकाशवानी हुई तू मेरा प्रेय पुत्र है मैं तुझसे पसंद हूँ जब यिशु उपदेश करने लगा तो लगभग तीस वर्ष की आयू का था और जैसा समझा जाता था यूसुफ का पुत्र था और वो एली का और वो मतात का और वो लेवी का और वो मलकी का और वो यन्ना का और वो यूसुफ का और वो मतित्त्या का और वो अमोस का वो नहूम का और वो असल्या का और वो नोगह का और वो मात का और वो मतित्या का और वो शिमी का और वो योसेख का और वो योदा का और वो युहन्ना का और वो रेशा का और वो जरुवा बिल का और वो शालिते येल का और वो नेरी का और वो मल्की का और वो अद्धी का और वो कोसाम का और वो इल्मो दाम का, और वो एर का, और वो येशु का, और वो इलाजार का, और वो योरीम का, और वो मतात का, और वो लेवी का, और वो शमोन का, और वो यहूदा का, और वो यूसुफ का, और वो यूनान का, और वो इलियाकीम का, और वो मलेहा का, और वो मिन्ना का, और वो मत्ता का, और वो नातान का, और वो दाउद का, और वो जीशे का, और वो अबेद का, और वो बुआज का, और वो सलमोन का, और वो नहशोन का, और वो अमीनादाब का, और वो अर्नी का, और वो हिसरोन का और वो फिरिस का वो यहुदा का और वो याकूब का और वो इसहाग का और वो इबरहीम का और वो तिरह का और वो नाहोर का, और वो सरूप का, और वो रहू का, और वो फिलिक का, और वो एबिर का, और वो शिलहे का, और वो केनान का, और वो अरफजद का, और वो शेम का, वो नुहू का, वो लिमिक का, और वो मतुशलहे का, और वो हनोक का, और वो यिरिद का, और वो महाललेल का, और वो केनान का, और वो इनोश का, और वो शेत का, और वो आदम का, और वो परमेश्वर का था. अध्याय चार येशू ने उसे उत्तर दिया, लिखा है, मनुष्य केवल रोटी से जीवित न रहेगा, तब शैतान उसे ले गया, और उसको पल भर में जगत के सारे राज्ये दिखाए, और उससे कहा, मैं ये सब अधिकार और उनका विभाव तुझे दूँगा, क्योंकि वह मुझे सवभा गया है, और जिसे चाहता हूँ, उसी खोद दे देता हूँ, इसलिए, यदि तु मुझे प्रणाम करे, तो ये सब तेरा हो जाएगा, ये शु ने उसे उत्तर दिया, लिखा है, तु प्रभु अपने परमेश्वर को प्रणाम कर, और केवल उसी की उपासना कर, तब उसने उसे यरुशलेम में ले जाकर, मंदर के कंगूरे पर खड़ा किया, और उससे कहा, ये शु ने उसको उत्तर दिया, ये भी शु ने उसको उत्तर दिया, ये भी कहा गया है, कि तु प्रभु अपने परमेश्वर की परिक्षा न करना, जब शैतान सब परिक्षा कर चुका, तब कुछ समय के लिए उसके पास से चला गया, फिर ये शु आत्मा की सामर्थ से भरा हुआ, गलील को लोटा, और उसकी चर्चा आसपास के सारे देश में फैल गई, और वो उनके आराधनालियों में उपदेश करता रहा, और सब उसकी बढ़ाई करते थे, और वो नासरत में आया, जहां पाला पोसा गया था, और अपनी रीती के अनुसार सब्त के दिन अराधनालियों में जाकर पढ़ने के लिए खड़ा हुआ, ये शाया भविश्य दुर्त्य की पुस्तक उसे दी गई, उसने पुस्तक खोल कर वो जगे निकाली, जहां ये लि शेक किया है, और मुझे इसलिए भेजा है, कि बंधों को छुटकारे का, और अंधों को दृष्टी पाने का सुसमाचार प्रचार करूं, और कुछले हुओं को छुडाऊं, और प्रभू के प्रसन रहने के वर्ष का प्रचार करूं, तब उसने पुस्तक बंद करके, सेव के हाथ में दे दी, और बैठ किया, अराधनाले के सब लोगों की आँख उस पर लगी थी, तब वो उनसे कहने लगा, आज ही ये लेख तुम्हारे सामने पूरा हुआ है, और सब ने उसे सरहा, और जो अनुग्रह की बातें उसके मूँ से निकलती थी, उनसे अचंभा किया और कहने लगे, क्या ये यूसुफ का पुत्र नहीं, उसने उनसे कहा, तुम मुझ पर ये कहावत अवश्य कहोगे, हे वैद, अपने आपको अच्छा कर, जो कुछ हमने सुना है, कि कफर नहूम में किया गया है, उसे यहां अपने देश में भी कर, और उसने कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ, कोई भविश्य द्वक्ता, अपने देश में मान सम्मान नहीं पाता, और मैं तुम से कहता हूँ, इलियाह के दिनों में, जब साड़े तीन वर्ष तक आकाश बंद रहा, यहां तक की सारे देश में बड़ा आकाल पड़ा, तो इसराइल में बहुत सी वि जा गया, केवल सैदा के सार्फत में, एक विद्वा के पास, इलिशा भविश्य द्वक्ता के समय, इसराइल में बहुत से कोड़ी थे, पर नामान सूर्यानी को छोड़, उनमें से कोई शुद्ध नहीं किया गया, यह बाते सुनते ही, जितने आराधनाले में थे, सब क्रो उसकी चोटी पर वे उसे ले गए, के उसे वहां से नीचे गिरा दे, पर वो उनके बीच में से निकल कर चला गया, फिर वो गलील के कफर नहूम नगर में गया, और सब्त के दिन लोगों को उपदेश दे रहा था, वे उसके उपदेश चकित हो गए, क्योंकि उसका वचन अधिकार सहित था, अराधनालय में एक मनुष्य था, जिसमें अशुध आत्मा थी, वो उचे शब्द से चिल्ला उठा, येशु नासरी, हमें तुसे क्या काम, क्या तू हमें नाश करने आया है, मैं तुझे जानता हूँ तू काउने, तो बरमेश्वर का पवीत्र जन है, येशु ने उसे डाट कर कहा, चुप रह और उसमें से निकल जा, तब दुस्तात्मा उसे बीच में पटक कर, बिना हानी पहुँचाए, उसमें से निकल गई, इस पर सब को अचमभा हुआ, और वे आपस में बातें करके कहने लगे, ये कैसा वचन है, कि वो अधिकार और सामर्व के साथ अशुद आत्माओं को आग्या देता है, और वे निकल जाती है, सो चारों और हर जगे उसकी धूम मच गई, वो अराधनालय में से उठकर शमोन के घर में गया, और शमोन की सास को जवर चड़ा हुआ था, और उन्होंने उसके लिए उससे बिनती की, उसने उसके निकट खड़े होकर जवर को डाटा, और उस पर से जवर उतर गया, और वो तुरंत उठकर उनकी सेवा टहल करने लगी, सूरज डूपते समय, जिन जिन के यहां लोग नाना प्रकार की बिमारियों में पड़े हुए थे, वे सब उन्हें उसके पास ले आए, और उसने प्रतेक पर हाथ रख कर उन्हें चंगा किया, और दोस्टात्मा भी चिलाती और ये कहती हुई कि, तु परमेश्वर का भु बहुतों में से निकल गई, पर वो उन्हें डाटता और बोलने नहीं देता था, क्योंकि वे जानती थी कि ये मसी है, जब दिन हुआ, तो वो निकल कर एक जंगली जगह में गया, और भीड की भीड उसे ढूंडती हुई, उसके पास आई, और उसे रोकने लगी कि उनके प अश्यक है, क्योंकि मैं इसलिए भीजा गया हूँ, और वो गलील के अराधनालियों में प्रचार करता रहा, अध्याय पांच, जब भीड उस पर गिरी पड़ती थी, और परमेश्वर का वचन सुनती थी, और वो गन्य सरत की जील के किनारे पर खड़ा था, तब ऐसा कि उसने जील के किनारे दो नामें लगी हुई देखी, और मच्वे उन पर से उतर कर जाल धो रहे थे, उन नामों में से एक पर जो शमोन की थी, चड़कर उसने उससे बिनिती की, कि किनारे से थोड़ा हटा ले चले, तब वो बैठ कर लोगों को नाव पर से उपदेश दे शमोन ने उसको उत्तर दिया, हे सुआमे, हमने सारी रात मेहनत की और कुछ न पकड़ा, तो भी तेरे कहने से जाल डालूँगा जब उन्होंने ऐसा किया, तो बहुत मचलियां घेर लाए और उनके जाल फटने लगे, इस पर उन्होंने अपने साथियों को जो दूसी नाव पर थे, संखेत किया, कि आकर उनकी सहेता करे, और उन्होंने आकर दोनों नामें यहां तक भर ली, कि वे दूबने लगी, ये शमोन पत्रस यीशू के पाउं पर गिरा और कहने लगा, ए प्रभू, मेरे पास सिज्जा, क्योंकि मैं पापी मनुष्य हूँ, इतनी मचलियों के पकड़े जाने से, उसे और उसके साथियों को बहुत अचमबा हुआ, वैसे ही जबदी के पुत्र याकूब और युहन्ना को भी, जो शमोन के साथ ही थे, अचमबा हुआ, तब येशू ने शमोन से कहा, मत्र, अब से तु मनुष्यों को जीवता पकड़ा करेगा, और वे नामों को किनारे पर ले आए, और सब कुछ छोड़ कर उसके पीछे हो लिए, जब वो किसी नगर में था, तो देखो, वहा कोड से भरा हुआ एक मनुष्य था, वो येशू को देखकर मूँ के बल गिरा, उसने बिनिती की, हे प्रभु यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है, उसने हाथ बढ़ा कर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूँ तू शुद्ध हो जाओ, और उसका कोड तुरंत जाता रहा, तब उसने उसे चिताया कि किसी से न कहे, परंतु जाकर अपने आप को याजक को दिखाए, और अपने शुद्ध होने के विशय में, जो कुछ मूसा ने चड़ावा ठैराया है, उसे चड़ाए, कि उन पर गवाही हो, परंतु उसकी चर्चा और भी भैलते उसकी सुनने के लिए और अपनी बीमारियों से चंगे होने के लिए एकठी हुई, परंतु वो जंगलों में अलग जाकर प्रार्थना किया करता था, और एक दिन ऐसा हुआ, कि वो उपदेश दे रहा था, और फरीसी और विवस्थापक वहाँ बैठे हुए थे, जो गलील और यहुदिया के हरे गाउं से और यरुशलेम से आये थे, और चंगा करने के लिए प्रभू की सामर्थ उसके साथ थी, और दिखो, कई लोग एक मनुष्य को जो जो जोले का मारा हुआ था, खाट पर लाए, वे उसे भीतर ले जाने और येशु के सामने रखने का उपाय ढून रहे थे, जब वे भीड के कारण उसे भीतर ना ले जा सके, तो उन्होंने कोठे पर चड़कर और खपरेल हटा कर उसे खाट समेत लोगों के बीच में येशु के सामने उतार दिया, येशु ने उनका विश्वास देखकर उससे कहा, ये मनुष्य, तेरे बाप क्षमा हुई, तब शास्त्री और फरीसी विवाद करने लगे, ये कौन है जो परमेश्वर की निंदा करता है, परमेश्वर को छोड़ कौन बापों को क्षमा कर सकता है, येशु ने उनके मन की बातें जानकर उनसे पूछा, तुम अपने मनों म क्या विवाद कर रहे हो, सहज क्या है, ये कहना कि तेरे बाप क्षमा हुए, या ये कि उठ और जल फिर परन्तु, इसलिए कि तुम जानो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप क्षमा करने का भी अधिकार है, उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझ से कहत रहा हु, उठ और अपनी खाट उठाकर अपने घर चला जा, वो तुरंत उनके सामने उठा, और जिस खाट पर वो पड़ा था, उसे उठाकर परमेश्वर की बढाई करता हुआ, अपने घर चला गया, तब सब चकित हुए और परमेश्वर की बढाई करने लगे, और आज हमने अनुखी बाते देखी हैं। एक बड़ी भीड थी। फरीसी और उनके शास्त्री उसके चेलों से ये कहकर कुड़कुड़ाने लगे। पुलाने आया हूँ। और उन्होंने उससे कहा। युहन्ना के चेले तो बराबर उपवास रखते और प्रार्थना किया करते हैं। और वैसे ही फरीसियों के भी परन्तु तेरे चेले तो खाते पीते हैं। येशु ने उनसे कहा। क्या तुम बरातियों से जब तक दुलहा उनके साथ रहे उपवास करवा सकते हो। परन्तु वे दिन आएंगे जिन में दुलहा उनसे अलग किया जाएगा। तब उन दिनों में वे उपवास करेंगे। उसने एक और दिर्श्टांत भी उनसे कहा। कर बह जाएगा और मश्कें भी नाश हो जाएंगी। परन्तु नया दाखरस नई मश्कों में भरना चाहिए। कोई मनुष्य पुराना दाखरस पीकर नया नहीं चाहता क्योंकि वो कहता है कि पुराना ही अच्छा है। अध्याय छे। तो क्या किया वो कैसे परमेश्वर के घर में गया और भेंट की रोटिया लेकर खाई जिन्हें खाना याजकों को छोड़ और किसी को उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी। और उसने उनसे कहा। मनुष्य का पुत्र सप्त के दिन का भी प्रभू है। और ऐसा हुआ कि किसी और सप्त के दिन वो अराधनाले में जाकर उपदेश करने लगा। बहां एक मनुष्य था जिसका दाहिना हाथ सूखा था। शास्त्री और फरीसी उस पर दोश लगाने का अफसर पाने के लिए उसकी ताक में थे कि देखें वो सप्त के दिन चंगा करता है कि नहीं। परंतु वो उनके विचार जानता था। इसलिए उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा उट बीच में खड़ा हो। वो उठ खड़ा हुआ। येशु ने उनसे कहा मैं तुमसे ये पूछता हूँ सब्त के दिन क्या उचित है भला करना या बुरा करना प्राण को बचाना या नाश करना। और उसने चारों और उन सबहों को देखकर उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा। उसने ऐसा ही किया और उसका हाथ फिर चंगा हो गया। परंतु वे आपे से बाहर होकर आपस में विबात करने लगे। अपने चेलों को बुला कर उनमें से बारा चुन लिये और उनको प्रेरित कहा। और वे ये हैं शमोन जिसका नाम उसने पत्रस भी रखा। और उसका भाई आंद्रियास, याकूब और युहन्ना, फिलिपुस और बर्तुल में, मत्ती और थोमा, हलपाई का पुत्र याकूब और शमोन जो जिलो तेस कहलाता है। और याकूब का पुत्र यहूदा और यहूदा इस करियोती जो उसका पकड़वाने वाला बना। तब वो उनके साथ उतर कर चौरस जगह में खड़ा हुआ। और उसके चेलों की बड़ी भीड और सारे यहूदिया और यरुशलेम और सूर और सैदा के समुद्र के किनारे से बहुतेरे लोग जो उसकी सुनने और अपनी बीमारियों से चंगा होने के लिए उसके पास आये थे, वहां थे। अशुद्र आत्माओं के सताय हुए लोग भी अच्छी किये जाते थे, सब उसे चूना चाहते थे, क्योंकि उसमें से सामर्थ निकल कर सब को चंगा करती थी। तब उसने अपने चेलों की ओर देख कर कहा, धन्य हो तुम जो दीन हो, क्योंकि परमेश्वर का राज तुम्हारा है, धन्य हो तुम जो अब भूखे हो, क्योंकि त्रिप्त किये जाओगे, धन्य हो तुम जो अब रोते हो, क्योंकि हसोगे, धन्य हो तुम जब मनुष्य क पुत्र के कारण लोग तुमसे बैर करेंगे और तुम्हें निकाल देंगे और तुम्हारी मिन्दा करेंगे और तुम्हारा नाम बुरा जानकर काठ देंगे, उस दिन अनंदित होकर उचलना, क्योंकि देखो तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है, उनके बाप दादे भविश्च द्वक्ताओं के साथ भी वैसा ही किया करते थे परन्तु हाए तुम पर जो धनवान हो क्योंकि तुम अपनी शान्ती पाचुके हाए तुम पर जो अब त्रिप्त हो क्योंकि भोके होगे हाई तुम पर जो अब हसते हो क्योंकि शोक करोगे और रोगे हाई तुम पर जब सब मनुष्य तुमें भला कहें क्योंकि उनके बाप दादे जूटे भविश्य द्वक्ताओं के साथ भी ऐसा ही किया करते थे परंतु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ अपने शत्रूओं से प्रेन रखो जो तुम से बैर करें उनका भला करो जो तुमें स्राप दें उनको आशीश दो जो तुम्हारा अपमान करें उनके लिए प्रार्थना करो जो तेरे एक गाल पर थपड मारे उसकी और दूसरा भी फेर दे और जो तेरी दोहर चीन ले उसको कुर्टा लेने से भी न रोक जो कोई तुझ से मांगे उसे दे और जो तेरी वस्तु चीन ले उससे न मांग जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें तुम भी उनके साथ वैसा ही करो यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखो तो तुम्हारी क्या बढ़ाई क्योंकि पापी भी अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं और यदि तुम अपने भलाई करने वालों ही के साथ भलाई करते हो तो तुम्हारी क्या बढ़ाई कि क्यूं पापी भी ऐसा ही करते हैं यदि तुम उन्हें उधार दो, जिनसे फिर पाने की आशा रखते हो, तो तुम्हारी क्या बढ़ाई, क्योंकि पापी पापियों को उधार देते हैं, कि उतना ही फिर पाहें, परन अपने शत्रूँ से प्रेम रखो, और भलाई करो, और फिर पाने की आस न रखकर, उधार तो तुम्हारे लिए बड़ा फल होगा, और तुम परम प्रधान की संतान ठहरोगे, क्योंकि वो कृतगनों और बुरों पर भी कृपालू है, जैसा तुम्हारा पिता दयावन्त है, वैसे ही तुम भी दयावन्त बनो, दोश मत लगाओ, तो तुम पर भी दोश नहीं लग जाए जाओगे, क्षमा करो, तो तुम्हारी भी क्षमा की जाएगी, दिया करो, तो तुम्हें भी दिया जाएगा, लोग पूरा नाप दबा दबा कर, और हिला हिला कर, और उभरता हुआ, तुम्हारी गोद में डालेंगे, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो, उसी से तुमारे लिए भी नापा जाएगा फिर उसने उनसे एक दृष्टांत कहा क्या अंधा अंधे को मार्ग बता सकता है क्या दोनों गड़हे में नहीं गिरेंगे चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं परंतु जो कोई सिद्ध होगा वो अपने गुरू के समान होगा तु अपने भाई की आख के तिनके को क्यूं देखता है और अपनी ही आख का लठथा तुझे नहीं सूझता और जब तु अपनी ही आख का लठथा नहीं देखता तो अपने भाई से कैसे कह सकता है हे भाई, ठहर जा, तेरी आँख से तिनके को निकाल दूँ, हे कप्ती, पहले अपनी आँख से लठा निकाल, तब जो तिनका तेरे भाई की आँख में है, भली भांती देख कर निकाल सकेगा, कोई अच्छा पेड नहीं जो निकम्मा फल लाए, और न तो कोई निकम्मा है, जो अच्छा फल लाए, हर एक पेड अपने फल से पहचाना जाता है, क्योंकि लोग जाडियों से अंजीर नहीं तोडते, और न जड़ बेरी से अंगूर, भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बाते निकालता है, और बुरा मनुष्य अपने मन के बुरे भं बुरी बाते निकालता है, क्योंकि जो मन में भरा है, वही उसके मुह पर आता है, जब तुम मेरा कहना नहीं मानते, तो क्यों मुझे हे प्रभू, हे प्रभू कहते हो, जो कोई मेरे पास आता है, और मेरी बाते सुनकर उन्हें मानता है, मैं तुम्हें बताता हूँ, कि वो किसके समान है, वो उस मनुष्य के समान है, जिसने घर बनाते समय, भूमी गहरी खोद कर, चक्तान पर नेव डाली, और जब बाड आई, तो धारा उस पर लगी, परन्तु, उसे हिला न सकी, क्योंकि वो पक्का बना था, परन्तु, जो सुनकर नहीं मानता, वो उस मनुष्य के समान है, जिसने मिट्टी पर बिना नेव का घर बनाया, जब उस पर धारा लगी, तो वो तुरंत गिर पड़ा, और गिर कर सत्या नाश हो गया, अध्याय साथ, जब वो लोगों को अपनी सारी बातें सुना चुका, तो कफर नहूम में आया, और किसी सूबेदार का एक दास, जो उसका प्रिये था, बिमारी से मरने पर था, उसने यिशू की चर्चा सुनकर, यहूदियों के कई पुर्णियों को उससे ये बिनती करने को, उसके पास भेजा, कि आकर उसके दास को चंगा करे, वे यिशू के पास आकर उससे बड़ी बिनती करके कहने लगे, वे इस योग्य है कि उसके लिए ये करे क्योंकि वे हमारी जाती से प्रेम रखता है और उसी ने हमारे आराधनालाय को बनाया है येशु उनके साथ साथ चला पर जब वो घर से दूर ना था तो सूबेदार ने उसके पास कई मित्रों के द्वारा कहला भेजा हे प्रभू दुख ना उठा मैं इस योग्य नहीं कि तू मेरी छट के तले आए इसी कारण मैंने अपने आपको इस योग्य भी न समझा कि तेरे पास आऊं पर वचन ही कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा मैं भी पराधीन मनुष्य हूँ और सिपाही मेरे हाथ में हैं जब एक को कहता हूँ जा तो वो जाता है और दूसरे से कहता हूँ आ तो आता है और अपने किसी दास को के ये कर तो वो उसे करता है ये सुनकर येशु ने अचमभा किया और उसने मूँ फेर कर उस भीड से जो उसके पीछे आ रही थी कहा मैं तुम से कहता हूँ कि मैंने इसराइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया और भेजे हुए लोगों ने घर लोट कर उस दास को चंगा पाया थोड़े दिन के बाद वो नाइन नाम एक नगर को गया उसके चेले और बड़ी भीड भी उसके साथ जा रही थी जब वो नगर के फाटक के पास पहुँचा तो देखा कि लोग एक मुर्दे को बाहर लिये जा रहे थी वो अपनी मा का एकलोता पुत्र था और वो विद्वा थी नगर के बहुत से लोग उसके साथ थे उसे देखकर प्रभु को तरस आया और उससे कहा मत रो तब उसने पास आकर अर्थी को चुँआ और उठाने वाले ठैर गए तब उसने कहा हे जवान मैं तुझसे कहता हूँ उठ तब वो मुर्दा उठ पैठा और बोलने लगा और उसने उसे उसकी मा को सौप दिया इससे सब पर भैचा गया और वे परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे की हमारे भीश में एक बड़ा भवशे द्वत्ता उठा है और परमेश्वर ने अपने लोगों पर कृपा दश्टी की है उसके विशे में ये बात सारे यहू दिया और आसपास के सारे देश में फैल गई यहन्ना को उसके चेलों ने इन सब बातों का समचार दिया तब यहन्ना ने चेलों में इसे दो को बुला कर प्रभू के पास ये पूछने के लिए भेजा कि क्या आने वाला तु ही है या हम किसी और दूसरे की बाट देखे उन्होंने उसके पास आकर कहा यहन्ना बब्तिस्मा देने वाले ने हमें तेरे पास ये पूछने को भेजा है कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बाट जो है उसी घड़ी उसने बहुतों को बीमारियों और पीडाओं और दुस्टात्माओं से छुड़ाया और उसने बहुत से अंधों को आखे दी और उनसे कहा जो कुछ तुमने देखा और सुना है जाकर युहन्ना से कह दो अंधे देखते हैं लंगडे चलते फिरते हैं कोडी शुद्ध किये जाते हैं बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए जाते हैं, और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है, धन्य है मो, जो मेरे कारण ठोकर नखाए। जब यूहन्ना के भेजे हुए लोग चल दिये, तो यीशु यूहन्ना के विशे में लोगों से कहने लगा, तुम जंगल में क्या देखने गए थे, क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को, तो फिर तुम क्या देखने गए थे, क्या कोमल वस्त्र पहिने हुए मनुष्य को, देखो जो भड़कीला वस्त्र पहिनते और सुख विलास से रहते हैं, वे राज भवनों में रहते हैं, तो फिर क्या देखने गए थे, क्या किसी भविश्य द्वक्ता को, हाँ मैं तुमसे कहता हूँ, बरन भविश्य द्वक्ता से भी बड़े को, ये वही है जिसके विशय में लिखा है, देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेशता हूँ, जो तेरे आगे मार्ग सीधा करेगा, मैं त उनसे कहता हूँ, जुस्त्रियों से जन में है, उन में से युहन्ना से बड़ा, कोई नहीं, पर जो परमेश्वर के राज्य में, छोटे से छोटा है, वो उससे भी बड़ा है, और सब साधारन लोगों ने सुनकर, और चुंगी लेने वालों ने भी, युहन्ना का बप्ति परमेश्वर को सच्चा मान लिया, पर फरीसियों और विवस्थापकों ने उससे बप्तिस्मा न लेकर, परमेश्वर की मनसा को अपने विशय में टाल दिया, सो मैं इस युग के लोगों की उपमा किससे दूँ, वे किसके समान हैं, वे उन बालकों के समान हैं, जो बाजा पुकार में बैठे हुए, एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं, हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई, और तुम नाद नाचे, हमने विलाप किया, और तुम न रोए, क्योंकि युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला, न रोटी खाता आया, न दाखरस पीता आया, और तु तुम कहते हो, उसमें दुष्टात्मा है, मनुष्य का पुत्र, खाता पीता आया है, और तुम कहते हो, देखो, पेटू और प्यकड मनुष्य, चुंगी लेने वालों और पापियों का मित्र, पर ग्यान अपनी सब संतानों से सच्चा ठहराया गया है, फिर किसी फरीसी न घर में जाकर भोजन करने बैठा, और देखो, उस नगर की एक पापनी स्त्री, ये जानकर कि वो फरीसी के घर में भोजन करने बैठा है, संग मरमर के पात्र में इत्र लेकर आई, वो रोती हुई उसके पाउं के पास, पीछे खड़ी होकर उसके पाउं को आसुओं से बलाया था, अपने मन में सोचने लगा, यदि वो भविश्यत वक्ता होता, तो जान जाता कि ये जो उसे च्छू रही है, कौन और कैसी स्त्री है, क्योंकि वो थो पापी नहीं है, ये जानकर ये शू ने उससे कहा, ये शमोर, मुझे तुझ से कुछ कहना है, वो बोला, ए जुछ न रहा, तो उसने दोनों को क्षमा कर दिया, उनमें से कौन उससे अधिक प्रेम रखेगा, शमोर ने उतर दिया, मेरी समझ में वो, जिसका उसने अधिक छोड़ दिया, उसने उससे कहा, तुने ठीक विचार किया है, और उस स्त्री की और फिरकर उसने शमोर कर शमो के लिए पानी न दिया पर इसने मेरे पाओं आंसुओं से भिगाए और अपने बालों से पोचा तूने मुझे चूमा न दिया पर जब से मैं आया हूं तब से इसने मेरे पाओं का चूमना न छोड़ा तूने मेरे सिर पर तेल नहीं मला पर इसने मेरे पाओं पर इत्र मला है इसलिए मैं तुझ से कहता हूँ इसके पाप जो बहुत थे ख्षमा हुए क्योंकि इसने बहुत प्रेम किया पर जिसका थोड़ा ख्षमा हुआ है वो थोड़ा प्रेम करता है और उसने इस्त्री से कहा तेरे पाप ख्षमा हुए तब जो लोग उसके साथ भोजन करने बैठे थे वे अपने अपने मन में सोचने लगे या कौन है जो पापों के विश्वा करता है पर उसने इस्त्री से कहा तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया है कुशल से चली जा अध्याए आठ इसके बाद वो नगर नगर और गाउं गाउं प्रचार करता हुआ और परमेश्वर के राज्ये का सुसमाचार सुनाता हुआ फिरने लगा और वे बारे उसके साथ थे और कितनी इस्त्रीया भी जो दुस्टात्माओं से और बीमारियों से छुड़ाई गई थी वे ये है मर्यम जो मगदलीनी कहलाती थी जिसमें से साथ दुस्टात्माएं निकली थी और हैरो देश के भंडारी खोजा की पतनी युवन्ना और सुसन्ना और बहुत सी और इस् पत्ती से उसकी सेवा करती थी, जब बड़ी भीड इकठी हुई, और नगर-नगर के लोग उसकी पास चले आते थे, तो उसने द्रिश्टांत में कहा, एक बोने वाला बीज बोने निकला, बोते हुए कुछ मार्क के किनारे गिरा, और रौंदा गया, और आकाश के पक्षियों ने उसे चुग लिया, कुछ चट्टान पर गिरा, और उपजा, परंतु तरी न मिलने से सूख गया, कुछ जाडियों के बीच में गिरा, और जाडियों ने साथ साथ बढ़कर उसे दबा लिया, और कुछ अच्छी भूमी पर गिरा, और उग कर सौ गुना फल लाया, ये कहकर उसने उचे शब्द से कहा, जिसके सुनने के कान हो, वो सुन ले, उसके चेलों ने उससे पूछा, ये द्रिश्टानत क्या है, उसने कहा, तुमको परमेश्वर के राज्य के भेदों की समझ दी गई है, पर औरों को द्रिश्टानतों में सुनाया जाता है, कि वे देखते हुए भी न देखें, और सुनते हुए भी न समझें, द्रिश्टानत ये है, बीज तो परमेश्वर का वचन है, मार्ग के किनारे के वे हैं जिन्होंने सुना, तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले जाता है, कहीं ऐसा न हो, कि वे विश्वास करके उधार पाएं, चटान परके वे हैं, कि जब सुनते हैं, तो आनंद से वचन को ग्रहन तो करते हैं, परन्तु जड़ न पकड़ने से, वे थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं, और परिक्षा के समय बहक जाते हैं, जो जाडियों में गिरा, सो वे हैं, जो सुनते हैं, पर होते होते, चिन्ता और धन और जीवन के सुख विलास में फस जाते हैं, और उनका फल नहीं पकता, पर अच्छी भूमी में के, वे हैं, जो वचन सुनकर भले और उत्तम मन में संभाले रहते हैं, और धीरज से फल लाते हैं, कोई दिया वार के बरतन से नहीं छिपाता, और न खाट के नीचे रखता है, परन्तु दीवट पर रखता है, कि भीतर आने वाले प्रकाश पाएं, कुछ छिपा नहीं, जो प्रकट नहों, और न कुछ गुप्थ है, जो जाना न जाये, और प्रकट नहों, इसलिए चौकस रहो की, तुम किस रीती से सुनते हो, क्योंकि जिसके पास है, उसे दिया जाएगा, और जिसके पास नहीं है, उससे वो भी ले लिया जाएगा, जिसे वो अपना समझता है, उसकी माता और उसके भाई, उसके पास आए, पर भीड के कारण उससे भेट ना कर सके, और उससे क तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हुए तुझसे मिलना चाहते हैं। उसने उत्तर में उनसे कहा, मेरी माता और मेरे भाई ये ही हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। फिर एक दिन वो और उसके चेले नाव पर चड़े और उसने उनसे कहा, आओ जील के पार चलें। सो उन्होंने नाव खोल दी। पर जब नाव चल रही थी, तो वो सो गया और जील पर आन्दे आई और नाव पानी से भानने लगी और वे जोखिन में थी। तब उन्होंने प पर नाश हुए जाते हैं। तब उसने उठकर आन्दी को और पानी की लहरों को टांटा। और वे थंग गए और शांती हो गए। और उसने उनसे कहा, तुम्हारा विश्वास कहा था। पर वे डर गए और अचंबित होकर आपस में कहने लगे, यह कौन है जो आन्दी और पानी को भी आग्या देता है और वे उसकी मानते हैं। फिर वे गिरा सेनियों के देश में पहुचें, जो उस पार गलील के सामने हैं। जब वो किनारे पर उतरा, तो उस नगर का एक मनुष्य उसे मिला। उसमें दुष्टात्माई थी। और बहुत दिनों से वो ना पहनता था और ना घर में रहता था, बरन कबरों में रहा करता था। वो ईशु को देखकर चिलाया और उसके सामने गिरकर उचे शब्द से कहा। इसलिए कि वो उस पर बार बार प्रबल होती थी। और यद्दपी लोग उसे सांकलों और बेडियों से बानते थे। तो भी वो बंधनों को तोड़ डालता था। और दुष्टात्मा उसे जंगल में भगाय फिरती थी। यिशु ने उससे पूछा, तेरा क्या नाम है। उसने कहा। तो उन्होंने उससे बिनती की। अमें उनमें पैठने दे। तो उसने उन्हें जाने दिया। तब दुष्टात्मा उस मनुष्य से निकल कर सोरों में गई और वो जुंद कडाडे पर से जपटकर जील में जा गिरा और डूब मरा। चरवाहे ये जो हुआ देखकर भागे और नगर में और गाओं में जाकर उसका समाचार दिया। और लोग ये जो हुआ था उसे देखने को निकले। और येशु के पास आकर जिस मनुष्य से दोस्तात्मा निकली थी उसे येशु के पाओं के पास कपड़े पहने और सचेत बैठे हुए पाकर डर गए। और देखने वालों ने उनको बताया कि वो दोस्तात्मा का सताया हुआ मनुष्य किस प्रकार अच्छा हुआ। तब गिरासेनियों के आसपास के सब लोगों ने येशु से बिनिती की। क्योंकि उन पर बड़ा भैच हा गया था, सो वो नाव पर चड़कर लोट गया। जिस मनुष्य से दोस्तात्मा निकली थी, वो उनसे बिनिती करने लगा। मुझे अपने साथ रहने दे। असमें लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये है। वो जाकर सारे नगर में प्रचार करने लगा, कि येशु ने उसके लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये। जब येशु लोट रहा था तो लोग उससे आनंद के साथ मिले क्योंकि वे सब उसके बाट जो रहे थे और देखो याईर नाम एक मनुष्य जो अराधनालय का सरडार था आया और येशु के पाउप पर गिर कर उससे बिनती करने लगा मेरे घर चल क्योंकि उसके बारे वर्ष की एकलोती बेटी थी और वो मरने पर थी जब वो जा रहा था तब लोग उस पर गिरे पड़ते थे और एक इस्त्री ने जिसको बारे वर्ष से लोहु बहने का रोग था और जो अपनी सारी जीवी का वैद्दियों के पीछे व्या कर चुकी थी पर किसी के हाथ से चंगी न हो सकी थी पीछे से आकर उसके बस्तर के आचल को छू लिया और तुरंत उसका लोहु बहना थम गया इस पर येशु ने कहा मुझे किस ने चुआ जब सब मुकरने लगे तो पत्रस और उसके साथियों ने कहा हे स्वामी तुझे तो और तुझ पर गिरी पड़ती है परन्तु येशु ने कहा किसी ने मुझे चुआ है तो कि मैंने जान लिया है कि मुझ में से सामर्थ निकली है जब इस्तरी ने देखा कि वो छिप नहीं सकती तब कापती हुई आई और उसके पाउँ पर गिर कर सब लोगों के सामने बताय कि उसने किस कारण से उसे चुआ और कैसे तुरंत चंगी हो गई उसने उससे कहा बेटी तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से चली जाओ वो ये कही रहा था कि किसी ने अराधना लेके सरदार के यहां से आकर कहा तेरी बेटी मर गई गुरू को दुख ना और युहना और याकूब और लड़की के माता पिता को छोड़ और किसी को अपने साथ भीतर आने ना दिया और सब उसके लिए रूपीट रहे थे परंतु उसने कहा रू मत वो मरी नहीं परंतु सो रही है वे ये जानकर कि मर गई है उसकी हसी करने लगे परंतु उसने उस उसके प्राण फिर आये और वो तुरंत उठ खड़ी हुई। तब उसने आज्या दी कि उसे कुछ खाने को दिया जाए। उसके माता पिता चकित हुए। परंतो उसने उन्हें चिताया कि ये जो हुआ है किसी से ना कहना। अध्याय नौ फिर उसने बारहों को बुलाकर उन्हें सब दुस्तात्माओं और बीमारियों को दूर करने की सामर्थ और अधिकार दिया। और उन्हें परमेश्वर के राज्ये का प्रचार करने और बीमारों को अच्छा करने के लिए भेजा। उसने उनसे कहा। मार्ग के लिए कुछ न लेन, न तोलाठी, न जोली, न रोटी, न रुपे, और न दो दो कुर्ते, और जिस किसी घर में तुम उतरो, वही से विदा हो, जो कोई तुमें ग्रहन न करे, उस नगर से, निकलते हुए, अपने पावों की धूल, ज़ाड दालो, कि उन पर गवाही हो, सोवे निकल कर गाउं गाउं, सू समचार सुनाते, और हर कहीं लोगों को चंगा करते हुए, फिरते रहे, देश की चौथाई का राजा, हेरो देश, ये सब सुनकर घबरा गया, क्योंकि कितनों ने कहा कि, युहना मरे हुँँ में से जी उठा है, और कितनों ने ये कि, अहुना का तो मैंने सिर कटवाया, अब ये कौन है, जिसके विशे में ऐसी बाते सुनता हूँ, और उसने उसे देखने की इच्छा की, फिर प्रेरितों ने लोटकर जो कुछ उन्होंने किया था, उसको बता दिया, और वो उन्हें अलग करके, बैत साइदा नाम एक नगर को ले गया, ये जानकर भीड उसके पीछे हो ली, वो आनंद के साथ उनसे मिला, और उनसे प्रमेश्वर के राज्ये की बाते करने लगा, और जो चंगे होना चाहते थे, उन्हें उसने चंगा किया, जब दिन ढ़नने लगा, तो बारहों ने आकर उससे कहा, भीड को विदा कर, कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर ठिके, और भोजन का उपाई करे, क्योंकि हम यहां सुनसान जगा में हैं, उसने उनसे कहा, तुम ही उन्हें खाने को दो, उन्होंने कहा, हमारे पास पांच रोटियां, और दो मशली को छोड़ कर और कु पुचन मोल ले, तो हो सकता है, वे लोग तो पांच हजार पुरुशों के लगभग थे, तब उसने अपने चेलों से कहा, उन्हें पचास पचास करके, पांटी पांटी बैठा दो, उन्होंने ऐसा ही किया, और सब को बैठा दिया, तब उसने वे पांच रोटियां, और द खाकर त्रिप्थ हुए, और बचे हुए टुकडों से बारे टोकरी भरकर उठाई, जब वो एकांट में प्रार्थना कर रहा था, और चेले उसके साथ थे, तो उसने उन्हें से पूछा, लोग मुझे क्या कहते हैं, उन्होंने उत्तर दिया, युहन्ना बबतिस्मा देने मुझे क्या कहते हो, पत्रस ने उत्तर दिया, परमेश्वर का मसी, तब उसने उन्हें चिताकर कहा, ये किसी से न कहना, और उसने कहा, मनुष्य के पुत्र के लिए अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए, और पुर्निये और महायाजक और शास्त्री उसे तुच्छ कर मार डाले, और वो तीसरे दिन जी उठे, उसने सबसे कहा कि, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे, तो अपने आपका इंकार करे, और प्रती दिन अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहेगा, वो उसे खोएगा, परन्तु जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा, वही उसे बचाएगा, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपना प्राण खोदे या उसकी हानी उठाए, तो उसे क्या लाब होगा, जो कोई मुझ से और मेरी बातों से लज जाएगा, मनुष्य का पुत्र भी जब अपनी और अपने पिता की और पवित्र स्वर्ग दूतों की महिमा सहित आएगा, तो उसे लज जाएगा, मैं तुम से सच कहता हूँ, जो यहां खड़े हैं, उनमें से कोई कोई ऐसे हैं, कि जब तक परमेश्वर का राज्य न देख लें, तब तक मृत्यू का स्वाद न चखेंगे। इन बातों के कोई आठ दिन बाद, वो पत्रस, युहन्ना और याकूब को साथ लेकर प्रार्थना करने के लिए पहाड पर गया, जब वो प्रार्थना करे रहा था, तो उसके चेहरे का रूप बदल गया, और उसका वस्त्र श्वेत होकर चमकने लगा। और देखो, मूसा और एलिया, ये दो पुरुश उसके साथ बातें कर रहे थे, ये महिमा सेत दिखाई दिये, और उसके मरने की चर्चा कर रहे थे, जो यरूशले में होने वाला था, पत्रस और उसके साथ ही नीन से भरे थे, और जब सचेत हुए, तो उसकी महिमा को और उ उसके साथ खड़े थे, देखा, जब वे उसके पास से जाने लगे, तो पत्रस ने यूशू से कहा, हे सौमी, हमारा यहां रहना भला है, हम तीन मंडब बनाएं, एक तेरे लिए, एक मुसा के लिए और एक एलिया के लिए, वो जानता ना था, कि क्या कहरा है, वो ये कही रहा था, कि एक बादल ने आका नचा लिया, और जब वे उस बादल से घरने लगे, तो तर गए, उस बा ये शब्द होते ही येशु अकेला पाया गया, वे चुप रहे, और जो कुछ देखा था, उसकी कोई बात उन दिनों में किसी से ना कही, दूसरे दिन जब वे पहार से उतरे, तो एक बड़ी भीड उससे आ मिली, और देखो, भीड मैंसे एक मनुष्य ने चिल्ला कर कहा, ए गुरू, मैं तुससे बिन्ती करता हूँ, तेरे पुत्र पर कृपाद रिष्टी कर, क्योंकि वो मेरा इकलाता है, देख, एक दुष्टात्मा उसे पकरता है, और वो एक आएक चिल्ला उड़ता है, और वो उसे ऐसा मरोडता है, कि वो मूँ में फेन भरलाता है, और उसे कुचल कर कठनाई से छोडता है, मैंने तेरे चेलों से बिन्ती की, क्यों से निकाले हैं, परन्तु वे ना निकाल सके, येशु ने उत्तर दिया, हेया विश्वासी और हटीले लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, और तुम्हारी सहूंगा, अपने पुत्र को यहां लिया, वो आही रहा था, कि दुष्ट आत्मा ने उसे पटक कर मरोडा, परन्तु येशु ने अशुद आत्मा को डाटा, और लड़के को अच्छा करके उसके पिता को सौप दिया, तब सब लोग परमेश्वर की महा सामर्थ से चकित हुए, जब सब लोग उन सब का अच्छमभा कर रहे थे, तो उसने अपने चेलों से कहा, ये बातें तुम्हारे कानों में पड़ी रहे, क्योंकि मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाने को है, परन्तु वे इस बात को ना समझते थे, और वो उनसे छिपी रही, कि वे उसे जानने ना पाए, और वे इस बात के विशे में उससे पूछने से डरते थे, फिर उनमें ये विवाद होने लगा, कि उनमें बड़ा कौन है, ये शुने उनके मन का विचार जान लिया, और एक बालक को लेकर अपने पास खड़ा किया, और उनसे कहा, जो कोई मेरे नाम से इस बाल को ग्रहन करता है, वो मुझे ग्रहन करता है, और जो कोई मुझे ग्रहन करता है, वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है, क्योंकि जो तुम में सबसे छोटे से छोटा है, वही बड़ा है, तब यूहन्ना ने कहा है सौमी हमने एक मनश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हमने उसे मना किया क्योंकि वो हमारे साथ होकर तेरे पीछे नहीं हो लेता यिशु ने उससे कहा उसे मना मत करो क्योंकि जो तुम्हारे विरोध में नहीं वो तुम्हारी ओ रहे जब उसके उपर उठाए जाने के दिन पूरे होने पर थे तो उसने यरुशलेम को जाने का द्रिड निश्चे किया और उसने अपने आगे दूत भेजे वे सामरियों के एक गाउ में गए कि उसके लिए जगह तयार करे परंतु उन लोगों ने उसे उतरने ना दिया क्योंकि वो यरुशलेम को जा रहा था ये देखकर उसके चेले याकूब और युहन्ना ने कहा हे प्रभू क्या तुचाहता है कि हम आग्या दे कि आकाश से आग गिरकर उन्हें भस्म कर दे परंतो उसने फिरकर उन्हें डाटा और कहा तुम नहीं जानते कि तुम कैसी आत्मा के हो मनुष्य का पुट्र लोगों के प्राणों को नाश करने नहीं वरन बचाने के लिए आया है तब वे किसी और गाउं में चले गए जब वे मार्ग में जा रहे थे तो किसी ने उससे कहा जहां जहां तु जाएगा मैं तेरे पीछे हो लूँगा यिशु ने उससे कहा लोमडियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं पर मनुष्य के पुत्र को सरधरने की भी जगा नहीं उसने दूसरी से कहा मेरे पीछे हो ले उसने कहा हे प्रभु मुझे पहले जाने दे कि अपने पिता को गाड़ दू उसने उससे कहा मरे हुँओं को अपने मुर्दे गाड़ने दे पर तू जाकर परमेश्वर के राज्य की कथा सुना एक और ने भी कहा हे प्रभु मैं तेरे पीछे हो लूँगा पर पहले मुझे जाने दे कि अपने घर के लोगों से विदा हो आउं यिशु ने उससे कहा जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो परमेश्वर के राज्य के योग्य नहीं अध्याय दस इन बातों के बाद प्रभु ने सत्तर और मनुष्य नियुक्त किये और जिस जिस नगर और जगय को वो स्वयम जाने पर था वहाँ उन्हें दोदो करके अपने आगे भेजा उसने उनसे कहा पक्के खेत बहुत हैं परंतु मजदूर थोड़े हैं इसलिए खेत के स्वामी से बिनती करो कि वो अपने खेत काटने को मजदूर भेज दे जाओ देखो मैं तुम्हें भेडों की नाई भेडियों के बीच में भेजता हूं इसलिए न बटुआ न जोला न जूते लो और न मार्ग में किसी को नमस्कार करो जिस किसी घर में जाओ पहले कहो इस घर का कल्यान हो यदि वहां कोई कल्यान के योग्य होगा तो तुम्हारा कल्यान उस पर ठहरेगा नहीं तो तुम्हारे पास लोट आएगा उसी घर में रहो और जो कुछ उनसे मिले वही खाओ पियो क्योंकि मजदूर को अपनी मजदूरी मिलनी चाहिए घर घर न फिरना जिस नगर में जाओ और वहां के लोग तुम्हारा स्वागत करें तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ वहां के बीमारों को जंगा करो और उनसे कहो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ पहुँचा है परन्तु जिस नगर में जाओ और वहां के लोग तुम्हें ग्रहन न करें तो उसके बाजारों में जाकर कहो तुम्हारे नगर की धूल भी जो हमारे पाओं में लगी है हम तुम्हारे सामने जाड़ देते हैं तो भी ये जान लो कि परमेश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ पहुँचा है मैं तुमसे कहता हूँ उस दिन उस नगर की दशा से सदोम की दशा सहने योग्य होगी हाए खुराजीन हाए बैट सैदा जो सामर्थ के काम तुम्हें किये गए यदि वे सूर और सैदा में किये जाते तो ताट ओड़कर और राख में बैठकर वे कब के मन फिराते नयाए के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा सहने योग्य होगी और हे कफर नहूम क्या तु स्वर्ग तक उचा किया जाएगा तू तो अधो लोग तक नीचे जाएगा जो तुम्हारी सुनता है वो मेरी सुनता है और जो तुम्हें तुछ जानता है वो मुझे तुछ जानता है और जो मुझे तुछ जानता है वो मेरे भेजने वाले को तुछ जानता है वे सत्तर आनंद से लोट कर कहने लगे, हे प्रभु तेरे नाम से दुष्टात्मा भी हमारे बश्च में है, उसने उनसे कहा, मैं शैतान को बिजली की नाई स्वर्ख से गिरा हुआ देख रहा था, देखो मैंने तुम्हें सापों और बिच्छुओं को रौंदने का और शत् असी वस्तु से तुम्हें कुछ हानी न होगी, तो भी इससे आनंदित मत हो, कि आत्मा तुम्हारे वश में है, परन्तु इससे आनंदित हो कि तुहारे नाम स्वर्ग पर लिखे है, उस घड़ी वो पवित्र आत्मा में होकर आनंद से भर गया, और कहा, हे पिता, स्वर्ग और पृत्वी के प्रभू, मैं तेरा धन्यवात करता हूँ, कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा, और बालकों पर प्रकट किया, हे पिता, क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौंप द और कोई नहीजानता कि पुत्र कौन है केवल पिता, और पिता कौन है यह भी कोई नहीं जानता, केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहें, और चेलों की और फिरकर एकांत में कहा, धन्य हैं वे आँखें जो ये बातें जो तुम देखते हो देखती हैं क्योंकि मैं तुम से कहता हूं बहुत से भविश्य द्वक्ताओं और राजाओं ने चाहा कि जो बातें तुम देखते हो देखें पर न देखीं और जो बातें तुम सुनते हो सुनें पर न सुनीं और देखो एक व्यवस्था पक उठा और ये कहकर उसकी परिक्षा करने लगा हे गुरू अनंत जीवन का वारिस होने के लिए मैं क्या करूँ उसने उससे पूछा व्यवस्था में क्या लिखा है तू कैसे पढ़ता है उसने उत्तर दिया तभू अपने परमेश्वर से अपनी सारे मन और अपनी सारे प्राण और अपनी सारी शक्ति और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख और अपने पढ़ोसी से अपनी समान प्रेम रख उसने उससे कहा तूने ठीक उत्तर दिया यही कर तो जीवित रहेगा परम्तु उसने अपनी तई धर्मे ठैराने की इच्छा से येशु से पूछा मेरा पड़ोसी कौन है येशु ने उत्तर दिया एक मनुष्य यरूशलेन से यरीहों को जा रहा था डाकूओं ने घेर कर उसके कपड़े उतार लिये और मार पिट कर उसे अद्मरा छोड़ कर चले गए और ऐसा हुआ कि उसी मार्ग से एक याजक जा रहा था परन्तु उसे देख कतरा कर चला गया इसी रीती से एक लेवी उस जगह पर आया वो भी उसे देख कतरा कर चला गया परन्तु एक सामरी यात्री वहां आया यात्री ने उसे देख कर दरस खाया उसने पास आकर उसके घावों पर तेल और दाखरस डालकर पट्टियां बांधी और अपनी सवारी पर चड़ाकर उसे सराय में ले गया और उसकी सेवा टहल की दूसरे दिन उसने दो दिनार निकाल कर भट्यारे को दिये और कहा इसकी सेवा टहल करना और जो कुछ तेरा और लगेगा वो मैं लोटने पर भर दूँगा अब तेरी समझ में जो डाकूओं में घिर गया था उन तीनों में से उसका पड़ोसी कौन ठहरा उसने कहा वही जिसने उस पर तरस खाया येशू ने उससे कहा जा तू भी ऐसा ही कर जब वे जा रहे थे तो वो एक गाउं में कहा और मार्था नाम एक स्त्री ने उसे अपने घर में ठहराया और मरियम नाम उसकी एक बहन थी उप्रभू के पाउं के पास बैठ कर उसका बचन सुन रही थी मार्था सेवा करते करते खबरागे और उसके पास आकर कहने लगी हे प्रभू क्या तुझे कुछ भी सोच नहीं कि मेरी बहन ने मुझे सेवा करने के लिए अकेली ही छोड़ दिया है उससे कहे कि मेरी सहायता करे प्रभू ने उसे उत्तर दिया मार्था हे मार्था तु बहुत बातों के लिए चिनता करती और घबराती है प्रन्तु एक बात अवस्य है और उस उत्तम भाग को मैयम ने चून लिया है जो उससे छीना ना जाएगा अध्याए ग्यारा फिर वो किसी जगह प्रार्थना कर रहा था और जब वो प्रार्थना कर चुका तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे प्रभु जैसे योहन्ना ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखलाया वैसे ही हमें भी सिखाते उसने उनसे कहा जब तुम प्रार्थना करो, तो कहो, हे पिता, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, हमारी दिन भर की रोटी हर दिन हमें तिया कर, हमारे पापों को ख्षमा कर, क्योंकि हम भी अपने हर एक अपराधी को ख्षमा करते हैं, और हमें परिक्षा में नला। और उसने उनसे कहा तुम में से कौन है कि उसका एक मित्र हो और वो आधी रात को उसके पास जाकर उससे कहे हे मित्र, मुझे तीन रोटियां दे, क्योंकि एक यात्री मित्र मेरे पास आया है, और उसके आगे रखने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है, और वो भीतर से उत्तर दे, मुझे दुख न दे, अब तो द्वार बंध है, और मेरे बालक मेरे पास बिछोने पर है, इसलिए मैं यदि उसका मित्र होने पर भी उसे उठकर न दे, तो भी उसके लज्जा छोड़कर मांगने के कारण उसे जितनी आवशकता हो, उतनी उठकर देगा, और मैं तुमसे कहता हूँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, धूंडो तो तुम पाओगे, खट खटाओ तो तु कोई मांगता है, उसे मिलता है, और जो ढूंटता है, वो पाता है, जो खट खटाता है, उसके लिए खोला जाएगा, तुम में से ऐसा कौन पिता होगा, कि जब उसका पुत्र रोटी मांगे, तो उसे पत्थर दे, या मचली मांगे, तो मचली के बदले उसे साप दे, या अंडा मांगे तो उसे बिच्छु दे, सो जब तुम बुरे होकर अपने लड़के वालों को अच्छी वस्तुएं देना चाहते हो, तो स्वर्गिय पिता अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों न देगा? फिर उसने एक गुंगी दुष्टात्मा को निकाला, जब दुष्टात्मा निकल गई, तो गुंगा बोलने लगा, और लोगों ने अचंभा किया, परंतु उनमें से कितनों ने कहा, यह तो शैतान नाम दुष्टात्मा के प्रधान की साहता से दुष्टात्मा को निकालता ह और उने उसकी परिक्षा करने के लिए उससे आकाश का एक चिन्द मांगा, परंतु उसने उनके मन की बातें जानकर उनसे कहा, जिस राज्य में फूट होती है, वो राज्य उजड़ जाता है, और जिस घर में फूट होती है, वो नाश हो जाता है, यदि शैतान अपना ही विरोधी हो जाए, तो उसका राज्य क्योंकर बना रहेगा, तुम मेरे विशय में तो कहते हो, कि ये शैतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूं, तो तुम्हारी संतान किसकी सहायता से निकालती है। इसलिए वे ही तुम्हारा न्याय चुकाएंगे। परन्तु यदि मैं परमेश्वर की सामर्थ से दुष्टात्माओं को निकालता हूं, तो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे पा पर जब पलवंत मनुष्य हथियार बांदे हुए अपने घर की रखवाली करता है तो उसकी संपत्ति बची रहती है पर जब उससे बढ़कर कोई और पलवंत चड़ाई करके उसे जीत लेता है तो उसके वे हथियार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता है और उसकी संपत्ति लूट कर बांट देता है जो मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में है और जो मेरे साथ नहीं बटोरता वो बिथराता है जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगहों में विश्राम धूनती फिरती है और जब नहीं पाती तो कहती है मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाओंगी और आकर उसे जाड़ा बुहारा और सजा सजाया पाती है तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है और वे उसमें बैठ कर वास करती है और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है जब वो ये बातें कर ही रहा था तो भीड मैंसे किसी स्त्री ने उचे शब्द से कहा धन्य है वो गर्ब जिसमें तू रहा और वे स्थन जो तूने चूसे उसने कहा हाँ परंतु धन्य वे हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं जब भेड एकठी होती जाती थी तो वो कहने लगा इस युक्ये लोग बुरे हैं वे चिन ढूनते हैं पर युनुस के चिन को छोड़ कोई और चिन उन्हे न दिया जाएगा जैसा युनुस निन्वे के लोगों के लिए चिन ठहरा वैसा ही मनुष्ये का पुत्र भी इस युक्ये लोगों के लिए ठहरेगा दक्षिन की रानी नियाय के दिन इस समय के मनुष्यों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी क्योंकि वो सुलेमान का ग्यान सुनने को पृत्वी की छोर से आई और देखो यहां वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है नीन्वे के लोग नियाय के दिन इस समय के लोगों के साथ खड़े होकर उन्हें दोशी ठहराएंगे क्योंकि उन्होंने यूनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया और देखो यहां वो है जो यूनुस से भी बड़ा है कोई मनुष्य दिया बार के तल घरे में या पैमाने के नीचे नहीं रखता परन्तु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले उजियाला पाएं तेरे शरीर का दिया तेरी आँख है इसलिए जब तेरी आँख निर्मल है तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला है परन्तु जब वो बुरी है तो तेरा शरीर भी अंधेरा है इसलिए चौकस रहना जो उजियाला तुझ में है वो अंधेरा न हो जाए इसलिए यदि तेरा सारा शरीर उजियाला हो और उसका कोई भाग अंधेरा न रहे तो सब का सब ऐसा उजियाला होगा जैसा उस समय होता है जब दिया अपनी चमक से तुझे उजियाला देता है जब ये बातें कर रहा था तो किसी फरीसी ने उससे बिनिती की मेरे यहां भोजन कर और वो भीतर जाकर भोजन करने बैठा फरीसी ने ये देखकर अचमभा किया कि उसने भोजन करने से पहले सनान नहीं किया प्रभू ने उससे कहा हे फरीसियों, तुम कटोरे और थाली को उपर उपर तो मांजते हो, परंतु तुम्हारे भीतर अंधेरा और दुश्टता भरी है, हे निर्बुध्यों, जिसने बाहर का भाग बनाया, क्या उसने भीतर का भाग नहीं बनाया, परंतु हाँ, भीतर वाली वस्तुओं को दान कर दो, तो देखो, सब कुछ तुम्हारे लिए शुद्ध हो जाएगा, हे फरीसियों, तुम पर हाए, तुम पौदीने और सुदाब का, और सब भांती के सागपात का, दसवां अंश देते हो, परंतु नयाय को, और परमेश्वर के प्रेम को डाल देते हो, चाहिए तो था, क इन्हें भी करते रहते, और उन्हें भी न छोड़ते, हे फरीसियों, तुम पर हाए, तुम आराधनालेओं में, मुख्य आसन और बाजारों में, नमस्कार चाहते हो, हाए तुम पर, क्योंकि तुम उन छिपी कबरों के समान हो, जिन पर लोग चलते हैं, परंतु नहीं जा तब एक व्यवस्थापक ने उसको उत्तर दिया, हे गिरू, इन बातों को कहने से तु हमारी निंदा करता है, उसने कहा, हे व्यवस्थापक को तुम पर हाए, तुम ऐसे बोज, जिनको उठाना कठिन है, मनुष्य पर लातते हो, परंतु तुम आप उन बोजों को अपनी एक उंगली से भी नहीं चूते, हाए तुम पर तुम उन भविश्य द्वकताओं की कबरे बनाते हो, जिनहें तुमारे ही बाप दादों ने मार डाला था, सो तुम गवाह हो, और अपने बाप दादों के कामों में सम्मत हो, क्योकि उन्होंने तो उन्हें मार डाला, और त तुम उनकी कबरे बनाते हो, इसलिए परमेश्वर की बुद्धी ने भी कहा है, मैं उनके पास भविश्य द्वकताओं और प्रेवितों को प्यजूंगे, वे उनमें से कितनों को मार डालें और कितनों को सताएंगे, ताकि चितने भविश्य द्वकताओं का लोहु जगत क उत्पत्ती से बहाया गया है, सबका लेखा इस युग के लोगों से लिया जाए, हाबील की हत्या से लेकर जकर्याह की हत्या तर जो वेदी और मंदिर के बीच में खात किया गया, मैं तुम से सच कहता हूँ, उसका लेखा इसी समय के लोगों से लिया जाएगा, हाए तुम व्यवस्थापकों पर तुमने ज्यान की कुंजी ले दो ली, परंतु तुमने आप ही प्रवेश नहीं किया, और प्रवेश करने वालों को भी रोक दिया। भी भीड लग गई, यहां तक कि एक दूसरे पर गिरे पड़ते थे, तो वो सबसे पहले अपने चेलों से कहने लगा। प्रियों में कानों कान कहा है, वो कोठों पर प्रचार किया जाएगा। परन्तु मैं तुम से जो मेरे मित्र हो कहता हूँ, जो शरीर को घात करते हैं, परन्तु उसके पीछे और कुछ नहीं कर सकते, उनसे मत डरो। मैं तुम्हें चिताता हूँ कि तुम्हें किस से डरना चाहिए, खात करने के बाद जिसको नरक में डालने का अधिकार है, उसी से डरो। वरन मैं तुम से कहता हूँ, उसी से डरो। क्या दो पैसे की पाँच गौरईया नहीं बिखती, तो भी परमेश्वर उनमें से एक को भी नहीं भूलता। तुम्हारे सिर के सब बाल भी गिने हुए हैं, सो डरो नहीं, तुम बहुत गौरईयों से बढ़कर हो, मैं तुम से कहता हूँ, जो कोई मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा, उसे मनुष्य का पुत्र भी परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने मान लेगा, परन्तु जो मनुष्यों के सामने मुझे इनकार करे, उसका परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने इनकार किया जाएगा, जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात कहे, उसका वो अपराद ख्षमा किया जाएगा, परंतु जो पवित्र आत्मा की निंदा करे उसका अपराद क्षमा न किया जाएगा जब लोग तुम्हें सभाओं और हाकिमों और अधिकारियों के सामने ले जाएं तो चिंता न करना कि हम किस रीती से या क्या उत्तर दें या क्या कहें क्योंकि पवित्र आत्मा उसी घरी तुम्हें सिखा देगा कि क्या कहना चाहिए फिर भीड मेंसे एक ने उससे कहा हे गुरु मेरे भाई से कह कि पिता की संपत्ति मुझे बांट दे उसने उससे कहा हे मनुष्य किसने मुझे तुम्हारा न्याई या पांटने वाला न्युक्त किया है और उसने उनसे कहा चौकस रहो और हर प्रकार के लोब से अपने आपको बचाए रखो क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपत्ती की बहुतायत से नहीं होता उसने उनसे एक द्रिश्टांत कहा किसी धनवान की भूमी में बड़ी उपज हुई तब वो अपने मन में विचार करने लगा मैं क्या करूँ क्योंकि मेरे यहां जगा नहीं जहां अपनी उपज इतियादी रखूँ और उसने कहा मैं ये करूँगा मैं अपनी बखरियां तोड़ कर उनसे बड़ी बनाऊंगा और वहां अपना सब अन्न और संपत्ती रखूँगा और अपने प्राण से कहूँगा प्राण तेरे पास बहुत वर्षों के लिए बहुत संपत्ती रखी है चैन करूँ, खापी, सुक से रह परंतु परमेश्वर ने उससे कहा ए मुर्क, इसी रात तेरा प्राण तुझ से ले लिया जाएगा तब जो कुछ तूने इकठा किया है, वो किसका होगा ऐसा ही वो मनुष्य भी है, जो अपने लिए धन बटोरता है परंतु परमेश्वर की दृष्टी में धनी नहीं फिर उसने अपने चेलों से कहा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ, अपने प्राण की चिंता न करो कि हम क्या खाएंगे, ना अपने शरीर की क्या पहनेंगे क्योंकि भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर है कौवों पर ध्यान दो, वे न बोते हैं, न काटते, न उनके भंडार और न खता होता है तो भी परमेश्वर उन्हें पालता है तुम्हारा मुल्य पक्षियों से कहीं अधिक है तुम में से ऐसा कौन है, जो चिंता करने से अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है इसलिए यदि तुम सबसे छोटा काम भी नहीं कर सकते तो और बातों के लिए क्यों चिंता करते हो सोसन के पेड़ों पर ध्यान करो कि वे कैसे बढ़ते हैं, वे न परिश्रम करते न कातते हैं तो भी मैं तुम से कहता हूँ कि सुलैमान भी अपने सारे विभव में उनमें से किसी एक के समान वस्त्र पहिने हुए न था इसलिए यदि परमेश्वर मैदान की घास को जो आज है और कल भाड में जोंकी जाएगी ऐसा पहनाता है तो हे अल्प विश्वासियों वो तुमें क्यों न पहनाएगा और तुम इस बात की खोज में न रहो कि क्या खाएंगे और क्या पिएंगे और न संदेह करो क्योंकि संसार की जातियां इन सब वस्टूओं की खोज में रहती है और तुम्हारा पिता जानता है कि तुम्हें इन वस्टूओं की आवशक्ता है परन्तु उसके राज्य की खोज में रहो तो ये वस्टूओं भी तुम्हें मिल जाएंगी ये छोटे जुंड मत डर क्योंकि तुम्हारे पिता को ये भाया है कि तुम्हें राज्य दे अपनी संपत्ती बेच कर दान कर दो और अपने लिए ऐसे बटूओं बनाओ जो पुराने नहीं होते अर्थात स्वर्ग पर ऐसा धन इकठा करो जो घठता नहीं जिसके निकट चोर नहीं जाता और कीडा नहीं बिगाडता तुकि जहां तुम्हारा धन है वहां तुम्हारा मन भी लगा रहेगा तुम्हारी कमरें बंधी रहें और तुम्हारे दिये जलते रहें और तुम उन मनुष्यों के समान बनो जो अपने स्वामी की बात देख रहे हों कि वो ब्याह से कब लोटेगा कि जब वो आकर द्वार खट-कटाए तो तुरंत उसके लिए खोल दें धन्य हैं विदास जिन्हें स्वामी आकर जागते पाए मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो कमर बांध कर उन्हें भोजन करने को बैठाएगा और पास आकर उनकी सेवा करेगा यदि वो रात के दूसरे पहर या तीसरे पहर में आकर उन्हें जागते पाए तो वे दास धन्य हैं, परन्तु तुम ये जान रखो, कि यदि घर का स्वामी जानता कि चोर किस घड़ी आएगा, तो जागता रहता, और अपने घर में सेंध लगने न देता, तुम भी तैयार रखो, क्योंकि जिस घड़ी तुम सोचते भी नहीं, उस घड़ी मनुष्य का पुत्र आजाएगा, तब पत्रस ने कहा, हे प्रभू, क्या ये दृष्टांत तु हमी से ये सबसे कहता है, प्रभू ने कहा, ये विश्वास योग्य और बुद्धिमान भंधारी कौन है, जिसका स्वामी उसे नौकर चाकरों पर संधार ठहराए, कि उन्हें समय पर सीध धन्य है वो दास, जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए, मैं तुमसे सच कहता हूँ, वो उसे अपनी सब संपत्ती पर सरदार ठहराएगा, परंतु यदि वो दास सोचने लगे, कि मेरा स्वामी आने में देर कर रहा है, और दासों और दासियों को मारने पीतने लगे और खाने पीने और प्यक्कड होने लगे, तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन जिसकी वो उसकी बाट जोता नहो और ऐसी घड़ी जिसे वो जानता नहो आएगा, और उसे भारी ताड़ना देकर उसका भाग अविश्वासियों के साथ ठहराएगा, वो दास जो अपने स्वाम की इच्छा जानता था, पर तैयार न रहा, और न उसकी इच्छा के अनुसार चला, बहुत मार खाएगा, परन तु जो नहीं जानकर मार खाने के योग्य काम करे, वो थोड़ी मार खाएगा, इसलिए जिसे बहुत दिया गया है, उससे बहुत भागा जाएगा, और जिसे बहुत सौपा गया है, उससे बहुत मांगेंगे, मैं पृत्वी पर आग लगाने आया हूँ, और क्या चाहता हूँ, केवल ये कि अभी सुलक जाती, मुझे तो एक बप्तिस्मा लेना है, और जब तक वो न हो ले, तब तक मैं कैसी सकेती में रहूँगा, क्या तुम समझत हो कि मैं पृत्वी पर मिलाप कराने आया हूँ, मैं तुम से कहता हूँ, नहीं बरन अलग कराने आया, क्योंकि अब से एक घर में पाँच जन आपस में बैर रखेंगे, तीन दो से और दो तीन से, पिता पुत्र से और पुत्र पिता से बैर रखेगा, मा बेटी से और सास से बैर रखेगी, और उस भेड से भी कहा, जब बादल को पच्छिम से उठते देखते हो, तो तुरंद कहते हो, कि वर्शा होगी, और ऐसा ही होता है, और जब दख्छिना चलती देखते हो, तो कहते हो, कि लूह चलेगी, और ऐसा ही होता है, हे कप्टियो तुम धर्ती और आकाश के रूप में भेद कर सकते हो परन्तु इस युक के विशे में क्यूं भेद करना नहीं जानते और तुम आप ही निर्णे क्यूं नहीं कर लेते कि उचित क्या है जब तु अपने मुद्दई के साथ हाकिम के पास जा रहा है तो मार गही में उससे छूटने का यत्म कर ले ऐसा नहो कि वो तुझे नियाई के पास खीच ले जाए और नियाई तुझे प्यादे को सौपे और प्यादा तुझे बंदी ग्रह में डाल दे मैं तुम से कहता हूँ कि जब तक तु दमड़ी दमड़ी भर न देगा तब तक वहां से छूटने न पाएगा अध्याय तेरा उस समय कुछ लोग आ पहुँचे और उस से उन गलीलियों की चर्चा करने लगे जिनका लोहू पीला तुसने उनहीं के बनिदानों के साथ मिलाया था ये सुन उसने उन से उत्तर में ये कहा क्या तुम समझते हो कि ये गलीली और सब गलीलियों से पापी थे कि उन पर ऐसी विपत्ती पड़ी मैं तुम से कहता हूँ नहीं परन्तु यदि तुम मन न फिराओ तो तुम सब भी इसी रीती से नाश होगे या क्या तुम समझते हो कि वे अठारह जन जिन पर शिलोह का गुम्मट गिरा और वे दब कर मर गए यरूशलेम के और सब रहने वालों से अधिक अफरादी थे मैं तुम से कहता हूँ नहीं परन्तु यदि तुम मन न फिराओ तो तुम भी सब इसी रीती से नाश होगे फिर उसने ये दिश्टांत भी कहा किसी की अंगूर की बारी में एक अंजीर का पेड़ लगा हुआ था वो उसमें फल ढूनने आया परन्तु न पाया तब उसने बारी के रखवाले से कहा देख तीन वर्ष से मैं अंजीर के पेड़ में फल ढूनने आता हूँ परन्तु नहीं पाता इसे काट डाल कि वो भूमी को भी क्यूं रोके रहे उसने उसको उत्तर दिया हे स्वामी इसे इस वर्ष तो और रहने दे कि मैं इसके चारों और खोद कर खाद डालूं सो आगे को फले तो भला नहीं तो उसे काट डालना सब्त के दिन वो एक अराधनाले में उपदेश कर रहा था और देखो एक इस्तरी थी जिसे अठारा वर्ष से एक दुरबल करने वाली दोस्टात्मा लगी थी और वो कुबड़ी हो गई थी और किसी रीती से सीधी नहीं हो सकती थी येशु ने उसे देख कर बुलाया और कहा हे नारी तु अपनी दुरबलता से छूट गई तब उसने उस पर हाथ रखे और वो तुरंट सिधी हो गई और परमेश्वर की बढ़ाई करने लगी इसलिए कि येशु ने सब्त के दिन उसे अच्छा किया था अराधनाले का सरकार रिसिया कर लोगों से कहने लगा छे दिन हैं जिन में काम करना चाहिए सो उन्हीं दिनों में आकर चंगे हो परन्तु सब्त के दिन में नहीं ये सुनकर प्रभू ने उत्तर दे कर कहा हे कप्टियो क्या सब्त के दिन तुम में से हर एक अपने बैल या गधे को थान से खोल कर पानी पिलाने नहीं ले जाता और क्या उचित न था कि ये स्त्री जो इबराहिम की बेटी है जिसे शैतान ने अठारां वर्ष से बांध रखा था सब्त के दिन इस बंधन से छुड जाती जब उसने ये बाते कहीं तो उसके सब विरोधी लज्जित हो गए और सारी भीड उन महिमा के कामों से जो वो करता था आनंदित हुई फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य किसके समान है और मैं उसकी उपमा किस से दूं वो राई के एक दाने के समान है जिसे किसी म जारी में बोया वो बढ़कर पेड हो गया और आकाश के पक्षियों ने उसकी डालियों पर बसेरा किया उसने फिर कहा मैं परमेश्वर के राज्य की उपमा किस से दूं वो खमीर के समान है जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिलाया और होते होते सब आटा खमीर हो गया वो नगर नगर और गाम गाम होकर उपदेश करता हुआ यरुशलेम की ओर जा रहा था और किसी ने उससे पूछा ये प्रभू क्या उध्धार पाने वाले थोड़े हैं उसने उससे कहा सकेत द्वार से प्रवेश करने का यत्न करो क्योंकि मैं तुमसे कहता कि बहुतेरे प्रवेश करना चाहेंगे और न कर सकेंगे जब घर का स्वामी उठकर द्वार बंद कर चुका हो और तुम बाहर खड़े हुए द्वार खट खटा कर कहने लगो हे प्रभू हमारे लिए खोल दे और वो उत्तर दे कि मैं तुम्हे नहीं जानता तुम कहा के हो तब तुम कहने लगोगे कि हमने तेरे सामने खाया पिया और तुने हमारे बाजारों में उपधेश किया परन्तु वो कहेगा मैं तुम से कहता हूँ मैं नहीं जानता तुम कहा से हो हे कुकरम करने वालो तुम सब मुझ से दूर हो वहां रोना और दात पीसना होगा तुम इबराहिम और इसहाक और याकूब और सब भविश्य द्वक्ताओं को परमेश्वर के राज्य में बैठे और अपने आपको बाहर निकाले हुए देखोगे। पूर्व और पच्छिम उत्तर और दक्षिन से लोग आकर परमेश्वर के राज्य के भोज में भागी होंगे। जाकर उस लोम्री से कह दो कि देख मैं आज और कल दुष्टात्माओं को निकालता और बीमारों को चंगा करता हूं और तीसरे दिन पूरा करूंगा तो भी मुझे आज और कल और परसों चलना अवश्य है क्योंकि हो नहीं सकता कि कोई भविश्य द्वक्ता यरू शलेम के बाहर मारा जाए हे यरू शलेम हे यरू शलेम तू जो भविश्य द्वक्ताओं को मार डालती है और जो तेरे पास भेजे गए उन्हें पत्थरवाह करती है कितनी ही बार मैंने ये चाहा कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखो के नीचे इकठे करती है वैसे ही मैं भी तिरे बालकों को इकठे करूँ पर तुमने ये न चाहा देखो तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजाड छोड़ा जाता है और मैं तुम से कहता हूँ, जब तक तुम न कहोगे कि धन्य है वो जो प्रभू के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। अध्याय चौदा, फिर वो सब्द के दिन फरीसियों के सरदारों में से किसी के घर में रोटी खाने गया, और वे उसकी घात में थे, और देखो, एक मनुश्य उसके सामने था, जिसे जलंधर का रोग था, इस पर येशु ने व्यवस्थापकों और फरीसियों से कहा, क्या सब्द के दिन अच्छा करना उचित है, अत्वा नहीं, परंतु वे चुपचाप रहे, तब उसने उसे हाथ लगा कर चंगा किया, और जाने दिया, और उनसे कहा, कि तुम में से ऐसा कौन है, जिसका गधा या बैल कुए में गिर जाए, और वो सब्द के दिन उसे वे इन बातों का कुछ उत्तर ना दे सके, जब उसने देखा कि नेवता हारी लोग क्योंकर मुख्य मुख्य जगह चुन लेते हैं, तो एक द्रिश्टांत देकर उनसे कहा, जब कोई तुझे ब्याह में बुलाए, तो मुख्य जगह में न बैठना, कहीं ऐसा नहो कि उसने तुझसे भी किसी बड़े को नेवता दिया हो, और जिसने तुझे और उसे दोनों को नेवता दिया है, आकर तुझसे कहे कि इसको जगह दे, और जब तुझे लजजित होकर सबसे नीची जगह में बैठना पड़े, पर जब बुलाया जाए, तो सबसे नीची जगह जा ब बढ़कर बैट तब तेरे साथ बैठने वालों के सामने तेरी बढ़ाई होगी। क्योंकि जो कोई अपने आपको बढ़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा। तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा। जब तु दिन का या रात का भोज करे तो अपने मित्रों या भाईयों या कुटंबियों या धनवान पडोसियों को न बुला। कहीं ऐसा नहू कि वे भी तुझे नेवता दें और तेरा बदला हो जाए। परन्तु जब तु भोज करे तो कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को बुला तब तु धन्य होगा। क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परन्तु तु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा। उसके साथ भोजन करने वालों में से एक ने ये बातें सुनकर उससे कहा। धन्ड है वो जो परमेश्वर के राच्चे में रोटी खाएगा। उसने उससे कहा, किसी मनुष्य ने बड़ी जेवनार की और बहुतों को बुलाया। जब भोजन तयार हो गया, तो उसने अपने दास के हाथ नेवता हारियों को कहला भेजा। कि आओ, अब भोजन तयार है, पर वे सब के सब क्षमा मांगने लगे। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत मोल लिया है, और अवश्य है कि उसे देखूं, मैं तुझसे बिनती करता हूं, मुझे क्षमा कर दे। दूसरे ने कहा, मैंने पाँच जोडे बैल मोल लिये हैं, और उन्हें परखने जाता हूं, मैं तुझसे बिनती करता हूं, मुझे क्षमा कर दे। एक और ने कहा, मैंने ब्याह किया है, इसलिए मैं नहीं आ सकता। उस दास ने आकर अपने स्वामी को ये बाते कह सुनाई। तब घर के स्वामी ने क्रोध में आकर अपने दास से कहा, नगर के बाजारों और गलियों में तुरंत जाकर कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को यहां ले आओ। दास ने फिर कहा, हे स्वामी, जैसे तू ने कहा था, वैसे ही किया गया है, और फिर भी जगा है। स्वामी ने दास से कहा, सडकों पर और बाडों की ओर जाकर लोगों को बर्बस ही लेया, ताकि मेरा घर भर जाए। क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उन नेवते हुऊं में से कोई मेरी जेवनार को न चकहेगा। और जब बड़ी भीड उसके साथ जा रही थी, तो उसने पीछे फिर कर उनसे कहा, यदि कोई मेरे पास आए, और अपने पिता और माता और पत्नी और लड़के वालों और भाईयों और बहिनों वरन अपने प्राण को भी अप्रिय न जाने, तो वो मेरा चेला नहीं हो सकत और जो कोई अपना क्रूस न उठाए और मेरे पीछे न आए, वो भी मेरा चेला नहीं हो सकता, तुम मेंसे कौन है कि गड़ बनाना चाहता हो, और पहले बैठ कर खर्च न जोड़े कि पूरा करने की बिसात मेरे पास है या नहीं, कहीं ऐसा नहो कि जब नेव डाल कर तयार न कर सके, तो सब देखने वाले ये कहकर उसे ठट्टों में उड़ाने लगें, कि ये मनुश्य बनाने तो लगा, पर तयार न कर सका, ये कौन ऐसा राजा है, जो दूसरे राजा से युद्ध करने जाता हो, और पहले बैठ कर विचार न कर ले, कि बीस हजार लेकर मुझ प दूर रहते ही, वो दूतों को भेज कर मिलाप करना चाहेगा, इसी रीती से, तुम में से, जो कोई अपना सब कुछ त्याग न दे, तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता, नमक तो अच्छा है, परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड जाए, तो वो किस वस्तु से स्वादिष् उसे तो लोग बाहर फेंग देते हैं, जिसके सुनने के कान हो, सुन ले अध्याए पंद्रा सब चुंगी लेने वाले और पापी उसके पास आया करते थे कि उसकी सुने, और फरीसी और शास्त्री कुड़-कुड़ा कर कहने लगे ये तो पापियों से मिलता है, और उनके साथ खाता भी है तब उसने उनसे ये द्रिस्टांत कहा तुम मेंसे कौन है, जिसकी सौ भेडे हो, और उनमेंसे एक खो जाए तो निनानवे को जंगल में छोड़कर, उस खोई हुई को जब तक मिल न जाए, खोज़ता न रहे और जब मिल जाती है, तब वो बड़े आननद से उसे कांधे पर उठा लेता है और घर में आकर मित्रों और पडोसियों को इकठे करके कहता है मेरे साथ आननद करो, क्योंकि मेरी खोई हुई भेड मिल गई है मैं तुमसे कहता हूँ, इसी रीत से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में भी स्वर्ग में इतना आननद होगा जितना निनानवे ऐसे धर्मियों के विशय नहीं होता, जिने मन फिराने की आवशक्ता नहीं ये कौन ऐसी स्त्री होगी, जिनके पास दस सिक्के हों, और उनमें से एक खो जाए, तो वो दिया बार कर, और घर जाड बुहार कर, जब तक मिल न जाए, जी लगा कर खोजती न रहे, और जब मिल जाता है तो वो अपनी सक्षियों और पडोसियों को इकठी करके कहती है, कि मेरे साथ आनंद करो, क्योंकि मेरा खोया हुआ सिक्का मिल गया है, मैं तुमसे कहता हूँ, इसी रीती से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में, परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने आनंद होता है, फिर उसने कहा, किसी मनुष्य के दो पुत्र थे, उन में से छुटके ने पिता से कहा, कि हे पिता, संपत्ती में से जो भाग मेरा हो, वो मुझे दे दीजिये, उसने उनको अपनी संपत्ती बांट दी, और बहुत दिन न भीते थे, कि छुटका पुत्र सब कुछ इकठ करके एक दूर देश को चला गया, और वहां कुकरम में अपनी संपत्ती उड़ा दी, जब वो सब कुछ खर्च कर चुका, तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा, और वो गंगाल हो गया, और वो उस देश के निवासियों में से एक के यहां जा पड़ा, उसने उसे अपन कि कुछ नहीं देता था, जब वो अपने आपे में आया, तब कहने लगा, मेरे पिता के कितने ही मजदूरों को भोजन से अधिक रोगी मिलती है, और मैं यहां भोका मर रहा हूं, मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाओंगा, और उससे कहूंगा, कि पिता जी, मैंने स् दूर की नाई रख ले, तब वो उठकर अपने पिता के पास चला, वो अभी दूर ही था, कि उसके पिता ने उसे देखकर तरस खाया, दौड कर उसे गले लगाया, और बहुत चूमा, पुत्र ने उससे कहा, पिता जी, मैंने स्वर्ग के विरोध में, और तेरी दृष्ट अच्छे से अच्छा वस्तर निकाल कर उसे पहिनाओ, और उसके हाथ में, अंगूठी और पाओं में जूतियां पहनाओ, पला हुआ बचड़ा लाकर मारो, ताकि हम खाएं, और आनन्द मनावें, क्योंकि मेरा ये पुत्र मर गया था, फिर जी गया है, खो गया था, अब म निकट पहुंचा, तो उसने गाने, बजाने और नाचने का शब्द सुना, और उसने एक दास को बुला कर पूछा, ये क्या हो रहा है, उसने उससे कहा, तेरा भाई आया है, और तेरे पिता ने पला हुआ बचड़ा कटवाया है, इसलिए कि उसे भला चंगा पाया है, ये उसने पिता को उत्तर दिया, देख, मैं इतने वर्ष से तेरी सेवा कर रहा हूँ, और कभी भी तेरी आग्या नहीं टाली, तो भी तूने मुझे कभी एक बकरी का बच्चा भी न दिया, कि मैं अपने मित्रों के साथ आनंद करता, परन्तु, जब तेरा ये पुत्र, जिसन तेरी संपत्ती विश्याओं में उड़ा दी है, आया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बच्चडा कटवाया, उसने उससे कहा, भुत्र, तु सरवदा मेरे साथ है, जो कुछ मेरा है, वो सब तेरा ही है, अब आनंद करना, और मगन होना चाहिए, क्योंकि ये तेरा भाई मर गया था, फिर जी गया है, खो गया था, अब मिल गया है, अध्याय सोला, फिर उसने चेलो से भी कहा, किसी धनवान का एक भंडारी था, और लोगों ने उसके सामने उस पर ये दोश लगाया, कि ये तेरी सब संपत्ती उड़ाए देता है, उसने उसे बुला कर कहा, ये क एको भंडारी नहीं रह सकता, तब भंडारी सोचने लगा, अब मैं क्या करूँ, क्योंकि मेरा स्वामी अब भंडारी का काम मुझसे छीन ले रहा है, मिट्टी तो मुझसे खोदी नहीं जाती, और भीक मांगने से मुझे लज्जा आती है, मैं समझ गया, कि क्या करूँग कि जब मैं भंडारी के काम से चुड़ाया जाओं, तो लोग मुझे अपने घरों में ले लें, उसने अपने स्वामी के देंदारों में से एक-एक को बुला कर पहले से पूछा, तुझ पर मेरे स्वामी का क्या आता है, उसने कहा, सौमन तेल, तब उसने उनसे कहा, कि अप अपने समय के लोगों के साथ रीती वहवारों में जोती के लोगों से अधिक चतुर हैं, और मैं तुमसे कहता हूँ, कि अधर्म के धन से अपने लिए मित्र बना लो, ताकि जब वो जाता रहे, तो वे तुम्हें अनंत निवासों में ले लें, जो थोड़े से थोड़े मे सच्चा है, वो बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से थोड़े में अधर्मी है, वो बहुत में भी अधर्मी है, इसलिए जब तुम अधर्म के धन में सच्चे न ठहरे, तो सच्चा तुम्हें कौन सौपेगा, और यदि तुम पराए धन में सच्चे न ठहरे, तो क्योंकि वो तो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुछ जानेगा, तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। फरेशी जो लोभी थे, ये सब बाते सुनकर उसे ठटों में उड़ाने लगे। उसने उनसे कहा, तुम तो मनुष्यों के सामने अपने आपको धर्मी ठहरा दे। परन्तु परमेश्वर तुमारे मन को जानता है, क्योंकि जो वस्तु मनुष्यों की द्रिष्टी में महान है, वो परमेश्वर के निकट ग्रणित है। व्यवस्था और भविश्य द्वक्ता युहन्ना तक रहे। उस समय से परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाया जा रहा है। और हर कोई उसमें प्रबलता से प्रवेश करता है। आकाश और प्रिथ्वी का तल जाना व्यवस्था के एक बिंदु के मिठ जाने से सहज है। जो कोई अपनी पतनी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करता है, वो व्यभिचार करता है। और जो कोई ऐसी त्यागी हुई स्त्री से ब्याह करता है, वो भी व्यभिचार करता है। एक धनवान मनुष्य था, जो बैंजनी कपड़े और मलमल पहिंता, और प्रति दिन सुख विलास और धूम धाम के साथ रहता था, और लाजर नाम का एक कंगाल घावों से भरा हुआ, उसकी डेवडी पर छोड़ दिया जाता था, और वो चाहता था कि धनवान की मेज पर की जूठन से अपना पेट भरे, वरन कुत्ते भी आकर उसके घावों को चाटते थे, और ऐसा हुआ कि वो कंगाल मर गया, और दूतों ने उसे लेकर इबराहीम की गोद में पहुचाया, वो धनवान भी मरा और गाड़ा गया, अदलोक में उसने पीडा में पड़े हुए, अपनी आँखें उठाई, और दूर से इबराहीम की गोद में लाजरस को देखा, उसने पुकार कर कहा, ये पिता इबराहीम, मुझ पर दया करके लाजर को भेज दे, कि वो अपनी अंगुली का सिरा पानी में भीगो कर मेरी जीव को ठंडी करे, क्योंकि मैं इस च्वाला में तड़प रहा हूँ, परन्तु इबराहीम ने कहा, हे पुत्र स्मरण कर, कि तू अपने जीवन में अच्छी वस्तुएं ल तू तडप रहा है, और इन सब बातों को छोड़, हमारे और तुम्हारे बीच, एक भारी गढ़ा ठहराया गया है, कि जो यहां से उस पार तुम्हारे पास जाना चाहें, बिना जा सकें, और ना कोई वहां से इस पार हमारे पास आ सकें, उसने कहा, तो हे पिता, मैं पिता के घर भेज, मेरे पांच भाई हैं, वो उनके सामने इन बातों की गवाही दे, ऐसा न हो, कि वे भी इस पीडा की जगह में आएं, इबराहीम ने उससे कहा, उनके पास तो मूसा और भविश्य द्वकताओं की पुस्तके हैं, वे उनकी सुने, उसने कहा, नहीं हे पि पिता इबराहीम, पर यदी कोई मरे हुओं में से, उनके पास जाएं, तो वे मन फिराएंगे, उसने उससे कहा, जब वे मूसा और भविश्य द्वकताओं को नहीं सुनते, तो यदी मरे हुओं में से, कोई जी भी उठे, तो उसकी भी नहीं मानेंगे, अध्याय सत्रा, फिर उसने अपने चेलों से कहा, हो नहीं सकता कि ठोकरे न लगें, पर अध्याय उस मनुष्य पर जिसके कारण वे आती हैं, जो इन छोटों में से, किसी एक को ठोकर खिलाता है, उसके लिए ये भला होता, कि चक्की का पाठ उसके गले में लटकाया जाता और वो समुद्र में डाल दिया जाता, सचेत रहो, यदि तेरा भाई अपराद करें, तो उसे समझा, और यदि पच्चताएं, तो उसे क्षमा कर, यदि दिन भर में, वो सात बार तेरा अपराद करें, और सातों बार तेरे पास फिर आकर कहें, कि मैं पच्चताता हूं, त उसे ख्षमा कर तब प्रेरितों ने प्रभू से कहा हमारा विश्वास बढ़ा प्रभू ने कहा यदि तुम को राई के दाने के बराबर भी विश्वास होता तो तुम इस तूत के पेड से कहते कि जड़ से उखड़ कर समुद्र में लग जा तो वो तुम्हारी मान लेता पर तुम में से ऐसा कौन है जिसका दास हल जोटता या भेडें चराता हो और जब वो खेट से आए तो उससे कहे तुरंत आकर भोजन करने बैठ और ये न कहे कि मेरा खाना तयार कर और जब तक मैं खाऊं पियूं तब तक कमर बांध कर मेरी सेवा कर इसके बाद तू भी खापी लेना क्या वो उस दास का निहोरा मानेगा कि उसने वे ही काम किये जिसकी आग्या दी गई थी इसी रीति से तुम भी जब उन सब कामों को कर चुको जिसकी आग्या तुम्हे दी गई थी तो कहो हम निकम में दास हैं जो हमें करना चाहिए था वही किया है और ऐसा हुआ कि वो यरुशलेम को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था और किसी गाओं में प्रवेश करते समय उसे दस कोड़ी मिले और उन्होंने दूर खड़े होकर उचे शब्द से कहा हे येशु, हे स्वामी, हम पर दया कर उसने उन्हें देख कर कहा जाओ और अपने तैं याजकों को दिखाओ और जाते ही वे शुद्ध हो गए तब उनमें से एक ये देख कर कि मैं चंगा हो गया हूँ उचे शब्द से परमेश्वर के बढ़ाई करता हुआ लोटा और येशु के पाउं पर मूँ के बल गिर कर उसका धन्यवाद करने लगा और वो सामरी था इस पर येशु ने कहा क्या दसों शुद्ध ना हुए तो फिर वे नौ कहा है क्या इस परदेशी को छोड़ कर कोई और न निकला जो परमेश्वर की बढ़ाई करता तब उसने उससे कहा उठकर चला जा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है जब फरीसियों ने उससे पूछा कि परमेश्वर का राज्य कब आएगा तो उसने उनको उत्तर दिया कि परमेश्वर का राज्य प्रगट रूप से नहीं आता और लोग ये न कहेंगे कि देखो यहां है या वहां है क्योंकि देखो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है और उसने चेलों से कहा वे दिन आएंगे जिनमें तुम मनुष्य के पुत्र के दिनों में से एक दिन को देखना चाहोगे और नहीं देखने पाऊगे लोग तुम से कहेंगे देखो वहां है या देखो यहां है परन्तु तुम चले न जाना और ना उनके पीछे हो लेना क्योंकि जैसे बिजली आकाश की एक ओर से कौन्द कर आकाश की दूसरी ओर चमकती है वैसे ही मनुष्य का पुत्र भी अपने दिन में प्रगट होगा परन्तु पहले अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए और इस युग के लोग उसे तुच्छ ठहराएं जैसा नूह के दिनों में हुआ था वैसा ही मनुष्य के पुत्र के दिनों में भी होगा जिस दिन तक नूह जहाज पर नचड़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें ब्याह शादी होती थी तब जल प्रलय ने आकर उन सब को नाश किया और जैसा लूत के दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते लेन देन करते पेड लगाते और घर बनाते थे परन्तु जिस दिन लूत सदोम से निकला उस दिन आग और गंधक आकाश से बरसी और सब को नाश कर दिया मनुष्य के पुत्र के प्रगट होने के दिन भी ऐसा ही होगा उस दिन जो कोठे पर हो और उसका सामान घर में हो वो उसे लेने को न उतरे और वैसे ही जो खेत में हो वो पीछे न लोटे लोट की पतनी को स्मरण रखो जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा और जो कोई उसे खोए वो उसे जीवित रखेगा मैं तुमसे कहता हूँ उस रात दो मनुष्य एक खाट पर होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा दो स्त्रियां एक साथ चक्की पीस्ती होगी एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी दो जन खेत में होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ा जाएगा ये सुन उन्होंने उससे पूछा हे प्रभू, ये कहा होगा? उसने उनसे कहा, जहां लोथ है, वहां गिद्ध इकठे होंगे. अध्याय अठारा फिर उसने इसके विशे में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना चाहिए, उनसे ये द्रिश्टांत कहा, किसी नगर में एक नियाई रहता था, जो न परमेशवर से डरता था, और न किसी मनुष्य की परवाह करता था, और उसी नगर में एक विद्वा रहती थी, जो उसके पास आ आ कर कहा करती थी, कि मेरा नियाय चुका कर मुझे मुझे मुद्दई से बचा, उसने कितने समय तक न माना, परंतु अंत में मन में विचार कर कहा, यद्यपी मैं न परमेशवर से डरता और न मनुष्यों की कुछ परवाह करता हूं, तो भी ये विद्वा मुझे सताती रहती है, इसलिए मैं उसका नियाय चुकाऊंगा, कहीं ऐसा न हो कि घड़ी घडी आकर अंत को मेरा न नियाय क्या कहता है, सो क्या परमेशवर अपने चुने हुओं का नियाय न चुकाएगा, जो रात दिन उसकी दुहाई देते रहते हैं, और क्या वो उनके विशय में देर करेगा, मैं तुम से कहता हूं, वो तुरंत उनका नियाय चुकाएगा, तो भी मनुष्य का पुत्र जब आएगा तो क्या वो पृत्वी पर विश्वास पाएगा और उसने कितनों को जो अपने उपर भरुसा रखते थे कि हम धर्मी है और औरों को तुछ जानते थे ये द्रिस्टांत कहा दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला फरीसी खड़ा होकर अपने मन में यो प्रार्थना करने लगा कि हे परमेश्वर मैं तेरा धन्यवाद करता हूं कि मैं और मनुष्यों की नाई अंधेर करने वाला अन् अभिचारी नहीं और न इस चुंगी लेने वाले के समान हूं मैं सपताह में दो बार उपवास करता हूं मैं अपनी सब कमाई का दस्वा अंश भी देता हूं परन्तु चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर स्वर्क की ओर आख उठाना भी न चाहा भरन अपनी छाती पीट पीट कर कहा हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर मैं तुमसे कहता हूं वो दूसरा नहीं परन्तु यही मनुष्य धर्मी थेराया जाकर अपने घर गया क्योंकि जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा और जो अपने आपको छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा फिर लोग अपने बच्चों को भी उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हात रखे और चेलों ने देखकर उन्हें डाटा येशु ने बच्चों को पास बुला कर कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो क्योंकि परमेश्वर का राज्य हैसों ही का है मैं तुम से सच कहता हूं कि जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करेगा वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा किसी सरदार ने उससे पूछा हे उत्तम गुरू अनन्त जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूं येशु ने उससे कहा तू मुझे उत्तम क्यों कहता है कोई उत्तम नहीं केवल एक अर्थात परमेश्वर तू आज्याओं को तो जानता है कि वेविचार न करना हत्या न करना और चोरी न करना जूठी गवाई न देना अपने पिता और अपनी माता का आधर करना उसने कहा मैं तो इन सब को लड़कपन ही से मानता आया हूं ये सुन येशु ने उससे कहा तुझ में अब भी एक बात की घटी है अपना सब कुछ बेच कर कंगालों को बांट दे और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले वो ये सुनकर बहुत उदास हुआ क्योंकि वो बड़ा धनी था येशु ने उससे देख कर कहा धनवानों का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है परमेश्वर के राज्य में धनवानों के प्रवेश करने से उँट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है और सुनने वालों ने कहा तो फिर किसका उद्धार हो सकता है उसने कहा जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है पत्रस ने कहा देख हम तो छोड़कर तेरे पीछे हो लिये हैं उसने उनसे कहा मैं तुम से सच कहता हूं कि ऐसा कोई नहीं जिसने परमेश्वर के राज्य के लिए घर या पत्नी या भाईयों या माता पिता या लड़के वालों को छोड़ दिया हो इस समय कई गुणा अधिक न पाए और परलोक में अनन्त जीवन फिर उसने बारहों को साथ लेकर उनसे कहा देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और जितनी बातें मनुष्य के पुत्र के लिए भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा लिखी गई हैं वे सब पूरी होंगी च्योंकि वो अन्य जातियों के हाथ में सौंपा जाएगा और वे उसे ठटों में उडाएंगे और उसका अपमान करेंगे और उस पर थूकेंगे और उसे कोडे मारेंगे और घात करेंगे और वो तीसरे दिन जी उठेगा और उन्होंने इन बातों में से कोई बात न समझी ये बात उनसे छिपी रही और जो कहा गया था वो उनकी समझ में ना आया जब वो यरियों के निकट पहुँचा तो एक अंधा सडक के किनारे बैठा हुआ भीक मांग रहा था वो भीड के चलने की आहट सुनकर पूछने लगा ये क्या हो रहा है उन्होंने उसको बताया के येशु नासरी जा रहा है तब उसने पुकार कर कहा हे येशु दाऊद की संतान मुझ पर दया कर जो आगे जाते थे वे उसे डाटने लगे चुप रहे परंतु वो और भी चिलने लगा तब येशु ने खड़े होकर आग्या दे, उसे मेरे पास लाओ, जब वो निकट आया, तो उसने उससे ये पूछा, तु क्या चाहता है, कि मैं तेरे लिए करो, उसने कहा, येशु ने उससे कहा, देखने लग, तेरे विश्वास ने तुझे अच्छा कर दिया है, और वो तुरंत देखने लगा, और परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ, उसके पीछे हो लिया, और सब लोगों ने देखकर, परमेश्वर की स्तुति की, अध्याय उननिस उसी मार्क से जाने वाला था, जब यूशु उस जगे पहुचा, तो उपर द्रिष्टी करके उससे कहा, वो तुरंत उतर कर आनंद से उसे अपने घर ले गया, ये देखकर सब लोग कुड़कुड़ा कर कहने लगे, वह तो एक पापी मनुश्य के यहां जाउत्रा है, जग कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा, ये प्रभु, देख, मैं अपनी आधी संपत्ती कंगालों को देता हूँ, और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है, तो उसे चोगना फ्रेर देता हूँ, तब येशु ने उससे कहा, आज इस घर में उद्धार आया है, इसलिए कि ये भी इबराहीम का एक पुत्र है, क्योंकि मनुश्य का पुत्र, खोए हुऊं को ढूंडने और उनका उद्धार करने आया है, जब वे ये बातें सुन रहे थे, तो उसने एक द्रिस्ठांत कहा, क्योंकि वो येरुशलेम के निकट था, और वे समझते थे कि परमेश्वर का राज्य अभी प्रगट होने वाला है, उसने कहा, एक धनी मनुश्य दूर देश को चला, कि राजपत पाकर फिर आये, उसने अपने दासों में से दस को बुलाकर उन्हें दस मोहरें दी और उनसे कहा, मेरे लौट आने तक लेन देन करना, उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे, इसलिए उसके पीछे दूतों के द्वारा कहला भीजा, हम नहीं चाहते कि ये हम पर राज्य करे, जब वो राजपद पाकर लौट आया, तो ऐसा हुआ कि उसने अपने दासों को, जिन्हें रोकड दी थी, अपने पास बुलवाया, कि मालूम करे, कि उन्होंने लेन देन से क्या क्या कमाया है, तब पहले ने आकर कहा, ये स्वामी, तेरी मोहर से दस और मोहरें कमाई हैं, उसने उससे कहा, धन्य हे उत्तमदास, तु बहुत ही थोड़े में विश्वासी निकला, अब दस नगरों पर अधिकार रख, दूसरों ने आकर कहा, ये स्वामी, तेरी मोहर से पाँच और मोहरें कमाई हैं, उसने उससे भी कहा, कि तू भी पाँच नगरों पर हाकिम हो जा, तीसरे ने आकर कहा, ये स्वामी देख, तेरी मोहर ये हैं, जिसे मैंने अंगोचे में बाद रखी हैं, क्योंकि मैं तुझ से डरता था, इसलिए कि तू कठोर मनुष्य हैं, जो तूने नहीं रखा, उसे उठा लेता है, और जो तूने नहीं बोया, उसे काटता है, उसने उससे कहा, हे दुष्टदास, मैं तेरे ही मोह से तुझे दोशी ठहराता हूँ, तू मुझे जानता था, कि कठोर मनुष्य हूँ, जो मैंने नहीं रखा, उसे उठा लेता, और जो मैंने नहीं बोया, उसे काटता हूँ, तो तूने मेरे रुपए कोठी में क्यों नहीं ले लेता और जो लोग निकट खड़े थे उसने उनसे कहा वो मोहर उससे ले लो और जिसके पास दस मोहरें हैं उसे दे दो उन्होंने उससे कहा हे स्वामे उसके पास दस मोरे तो है मैं तुमसे कहता हूँ कि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा परन्तु मेरे उन बैरियों को जो नहीं चाहते थे कि मैं उन पर राज्य करूं यहां लाकर मेरे सामने घात करो ये बातें कहकर वो यरुशलेम की ओर उनके आगे आगे चला और जब वो जैतून नाम पहाड पर बैत फगे और बैत निहा के पास पहुँचा तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा कि सामने के गाओं में जाओ और उसमें पहुचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई सवार नहीं हुआ बना हुआ तुमें मिलेगा उसे खोल कर लाओ यदि कोई तुमसे पूछे क्यों खोलते हूँ तो ये कह देना कि प्रभू को इसका प्रयोजन है जो भेजे गए थे उन्होंने जाकर जैसा उनसे कहा था वैसा ही पाया जब वे गधे के बच्चे को खोल रहे थे तो उसके मालिकों ने उनसे पूछा इस बच्चे को क्यों खोलते हो? उन्होंने कहा प्रभू को इसका प्रयोजन है वे उसको येशु के पास ले आए और अपने कपड़े उस बच्चे पर डाल कर येशु को उस पर सवार किया जब वो जा रहा था तो वे अपने कपड़े मार्ग में बिछाते जाते थे निकट आते हुए जब वो जैतून के ढलान पर पहुँचा तो चेलों की सारी मंडली उन सब सामर्थ के कामूं के कारण जो उन्होंने देखे थे आनंदित होकर बड़े शब्द से परमेश्वर की सुपी करने लगी की धन्हे गोराजा जो प्रभू के नाम से आता है स्वर्ग में शांती और आकाश मंडल में महिमा हो तब भीड में से कितने फरीसी उससे कहने लगे ए गुरू अपने चेलों को टान उसने उत्तर दिया मैं तुम से कहता हूँ यदि ये चुप रहें तो पत्थर चिल्ला उठेंगे जब वो मिकट आया तो नगर को देखकर उस पर भोया और कहा क्या ही भला होता कि तू हाँ तू ही इसी दिन में कुशल की बातें जानता परन्तु अब वे तेरी आँखों से छिप गई हैं विदिन तुझ पर आएंगे कि तेरे बैरी मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे और चारों ओर से तुझे दबाएंगे तुझे और तेरे बालकों को जो तुझमें हैं मिट्टी में मिलाएंगे और तुझमें पत्थर पर पत्थर भी न छोड़ेंगे क्योंकि तुने ये अवसर जब तुझ पर कृपा दृष्टी की गई न पहिचाना तब वो मंदर में जाकर पेचने वालों को बाहर निकालने लगा और उनसे कहा लिखा है मेरा घर प्रार्थना का घर होगा परन्तु तुमने उसे डाकों की खोह बना दिया है और वो प्रती दिन मंदर में उपतेश करता था और महयाजक और शास्त्री और लोगों के रईस उसे नाश करने का अफसर ढूंडते थे परन्तु कोई उपाय न निकाल सके कि ये किस प्रकार करें क्योंकि सब लोग बड़ी चाह से उसके सुनते थे एक दिन ऐसा हुआ कि जब वो मंदर में लोगों को उपतेश देता और सुसमचार सुना रहा था तो महायाजक और शाष्ट्री पुर्णियों के साथ पास आकर खड़े हुए वे कहने लगे के हमें बता तू इन कामों को किस अधिकार से करता है वो कौन है जिसने तुझे ये अधिकार दिया है उसने उनको उत्तर दिया मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ मुझे बताओ युहन्ना का बबतिस्मा स्वर्ग की ओर से था या मनुश्यों की ओर से था तब वे आपस में कहने लगे यदि हम कहें स्वर्ग की ओर से तो वो कहेगा फिर तुम ने उसकी प्रतिती क्यों नहीं की और यदि हम कहें मनुश्यों की ओर से तो लोगों का डर है क्योंकि सब जानते हैं कि यहुन्ना सचमुच भाविश्य दुखता है सो उन्होंने उत्तर दिया हम नहीं जानते कि वो किसकी ओर से था येश्यों ने उन से कहा तो मैं भी तुमको नहीं बताता कि मैं ये काम किस अधिकार से करता हूं तब वो लोगों से ये द्रिश्टांत कहने लगे कि किसी मनुश्य ने दाक की बारी लगाई और किसानों को ठेका दे दिया और बहुत दिनों के लिए परदेश चला गया समय पर उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि वे दाक की बारी के कुछ फलों का भाग उसे दें पर किसानों ने उसे पीट कर छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने एक और दास को भेजा और उन्होंने उसे भी पीट कर और उसका अपमान करके छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने तीसरा भेजा और उन्होंने उसे घायल करके निकाल दिया तब दाक की बारी के स्वामी ने कहा मैं क्या करूँ मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूँगा क्या जाने वे उसका आदर करें जब किसानों ने उसे देखा तो आपस में विचार करने लगे कि वो तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले कि मिरास हमारी हो जाए उन्होंने उस उसे दाक की बारी से बाहर निकाल कर मार डाला इसलिए दाक की बारी का स्वामी उनके साथ क्या करेगा वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाक की बारी औरों को सौपेगा ये सुनकर उन्होंने कहा परमेश्वर ऐसा ना करे उसने उनकी ओर देखकर कहा फिर ये क्या लिखा है कि जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया जो कोई उस पत्थर पर गिरेगा वो चकना चूर हो जाएगा और जिस पर वो गिरेगा उसको पीस डालेगा उस घड़ी शास्त्रियों और माहयाजकों ने उसे पकड़ना चाहा क्योंकि समझ गए कि उसने हम पर ये द्रिश्टांत कहा परंतु वे लोगों से डरे और वे उसकी ताक में लगे और भेदिये भेजे कि धर्म का भेश धरकर उसकी कोई ना कोई बात पकड़ें कि उसे हाकि के हाथ और अधिकार में सोप दें उन्होंने उससे ये पूछा गुरु हम जानते हैं कि तू ठीक कहता और सिखाता भी है तू किसी का पक्षपात नहीं करता वरन परिमेश्वर का मार्ग सच्चाई से बताता है क्या हमें कैसर को कर देना उचित है अत्वा नहीं उसने उनक मुझे दिखाओ इस पर किस की मूर्ती और नाम है उन्होंने कहा कैसर का उसने उनसे कहा तो जो कैसर का है वो कैसर को दो और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो वे लोगों के सामने उस बात को पकड़ ना सके बरा उसके उत्तर से अचंबित होकर चुप रह गए सदू की मरे हुऊं का जी उठने नहीं मान उनमें से कितनों ने उनके पास आकर पूछा हे गुरू मूसा ने हमारे लिए ये लिखा है कि यदि किसी का भाई अपनी पत्नी के रहते हुए बिना संतान मर जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे सो साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे ने और फिर तीसरे ने भी उस इस्तरी को ब्याह लिया इस रीती से साथों बिना संतान मर गए सब के पीछे वो इस्तरी भी मर गए सो जी उठने पर वो उनमें से किसकी पत्नी होगी क्योंकि वो साथों की पत्नी हो चुकी थी यिशू ने उनसे कहा कि इस युग के संतानों में तो ब्याह शादी होती है पर जो लोग इस योग ये ठहरेंगे कि उस युग को और मरे हूँ में से जी उठना प्राप्त करें उनमें ब्याह शादी न होगी वे फिर मरने के भी नहीं क्योंकि वे स्वर्ग दूतों के समान होंगे और जी उठने की संतान होने से परमेश्वर की भी संतान होंगे परन्तु ये बात की मरे हुए जी उठते हैं मूसा ने भी जाडी की कथा में प्रगट की है कि वो प्रभु को इबराहीम का परमेश्वर इस हाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर कहता है परमेश्वर तो मुर्दों का नहीं परन्तु जीवितों का परमेश्वर है क्योंकि उसके निकट सब जीवित हैं ये सुनकर शास्त्रियों मेंसे कितनों ने ये कहा ए गुरू तुने अच्छा कहा उन्हें फिर उससे कुछ और पूछने का हयाव ना हुआ फिर उसने उनसे पूछा मसीह को दाउद की संतान क्यूं कहते हैं दाउद आप भजन संहिता की पुस्तक में कहता है प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दाही ने बैठ जब तक की मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों के तले न कर दूँ दाउद तो उसे प्रभू कहता है तो फिर वो उसकी संतान कैसे ठहरा जब सब लोग सुन रहे थे तो उसने अपने चेलों से कहा शास्त्रियों से चौकस रहो जिनको लंबे लंबे वस्त्र पहने हुए फिरना भाता है और जिनहें बाजारों में नमस्कार और सभाओं में मुख्यासन और जेवनारों में मुख्यस्थान प्रिय लगते हैं वे विद्वाओं के घर खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं ये बहुत ही दंड पाएंगे अध्याए 21 फिर उसने आख उठा कर धनवानों को अपना अपना दान भंडार में डालते देखा उसने एक कंगाल विद्वा को भी उसमें दो दमडियां डालते देखा तब उसने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस कंगाल विद्वा ने सबसे बढ़कर डाला क्योंकि उन सबने अपनी अपनी बढ़ती में से दान में कुछ डाला है परन्तु इसने अपनी घटी में से अपनी सारी जीवी का डाल दी है जब कितने लोग मंदिर के विशे में कह रहे थे कि वो कैसे संदर पत्थरों और भेट की वस्तों से सवारा गया है तो उसने कहा वे दिन आएंगे जिनमें ये सब जो तुम देखते हो उनमें से यहां किसी पत्थर पर पत्थर भी न छूटेगा जो धाया न जाएगा उन्होंने उससे पूछा हे गुरू ये सब कब होगा और ये बातें जब पूरी होने पर होगी तो उस समय का क्या चिन होगा उसने कहा चौकस रहो कि भरमाए न जाओ क्योंकि बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ और ये भी कि समय निकट आ पहुचा है तुम उनके पीछे न चले जाना और जब तुम लड़ाईयों और बलवों की चर्चा सुनो तो घबरा न जाना क्योंकि इनका पहले होना अवश्य है परंतु उस समय तुरंत अंत न होगा तब उसने उनसे कहा कि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा और बड़े बड़े भूई डोल होंगे और जगह जगह अकाल और मरियां पड़ेंगी और आकाश से भयंकर बातें और बड़े बड़े चिन प्रगट होंगे परन्तु इन सब बातों से पहले वे मेरे नाम के कारण तुम्हें पकड़ेंगे और सताएंगे और पंचायतों में सौंपेंगे और बंधी ग्रह में डलवाएंगे और राजाओं और हाकिमों के सामने ले जाएंगे पर ये तुम्हारे लिए गवाही देने का अवसर हो जाएगा इसलिए अपने मन में ठान रखो कि हम पहले से उत्तर देने की चिन्ता न करेंगे क्योंकि मैं तुम्हें ऐसा बोल और बुद्धी दूँगा कि तुम्हारे सब विरोधी सामना या खंडन न कर सकेंगे और तुम्हारे माता पिता और भाई और कुटुम्ब और मित्र भी तुम्हें पकडवाएंगे यहां तक की तुम में से कितनों को मरवा डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे परन्तु तुम्हारे सिर का एक बाल भी बांका न होगा अपने धीरज से तुम अपने प्राणों को बचाए रखोगे जब तुम यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ देखो तो जान लेना कि उसका उजड़ जाना निकट है तब जो यहूदिया में हों वो पहाडों पर भाग जाएं और जो यरूशलेम के भीतर हों वे बाहर निकल जाएं और जो गावों में हों, वे उसमें न जाएं क्योंकि ये पलटा लेने के ऐसे दिन होंगे जिनमें लिखी हुई सब बातें पूरी हो जाएंगी उन दिनों में जो गर्बवती और दूद पिलाती होंगी उनके लिए हाई हाई क्योंकि देश में बड़ा क्लेश और इन लोगों पर बड़ी आपत्ती होगी वे तलवार के कौर हो जाएंगे और सब देशों के लोगों में बंधुए होकर पहुचाये जाएंगे और जब तक अन्न जातियों का समय पूरा न हो तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौदा जाएगा और सूरज और चांद और तारों में चिन्ध दिकाई देंगे प्रिथवी पर देश-देश के लोगों को संकट होगा क्योंकि वे समुद्र के गरजने और लहरों के कोला हल से खवरा जाएंगे और भय के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाट देखते देखते लोगों के जी में जी न रहेगा क्योंकि आकाश की शक्तियां इलाई जाएंगे तब वे मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आते देखेंगे जब ये बातें होने लगें तो सीधे होकर अपने सिर ऊपर उठाना क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा उसने उनसे एक दिश्टांत भी कहा कि अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो जो ही उनकी कोंपले निकलती हैं तो तुम देखकर आप ही जान लेते हो कि ग्रिश्मकाल निकट है इसी रीती से जब तुम ये बाते होते देखो तब जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लें तब तक इस पीड़ी का कदापी अंत न होगा आकाश और पृत्वी तल जाएंगे परन्तु मेरी बातें कभी न तलेंगी इसलिए सावधान रहो ऐसा न हो कि तुहारे मन, खुमार और मतवाले पन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्थ हो जाएं और वो दिन तुम पर फंदे की नाई अचानक आ पड़े क्योंकि वो सारी पृत्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार आ पड़ेगा इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो और वो दिन को मंदिर में उप्तेश करता था और रात को बाहर जाकर जैतून नाम पाहड पर रहा करता था और भोर को तड़के सब लोग उसके सुनने के लिए मंदिर में उसके पास आया करते थे अध्याय बाईस अखमेरी रोटी का पर्ब जो फसे कहलाता है निकट था महायाजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे कि उसको किसी प्रकार मार डालें पर वे लोगों से डरते थे शैतान यहूदा में समाया जो इस करियोती कहलाता और बारे चेलों में गिना जाता था उसने जाकर महायाजकों और पहरूओं के सरदारों के साथ बात चीत की कि उसको किस प्रकार उनके हाथ पकडवाएं वे आनंदित हुए और उसे रुपे देने का वचन दिया उसने मान लिया और अफसर ढूनने लगा कि बिना उपद्रव के उसे उनके हाथ पकडवा दे तब अखमीरी रोटी के पर्व का दिन आया जिसमें फसे का मेमना बली कर अवश्य था और येशु ने पत्रस और योहन्ना को ये कह कर भेजा कि जाकर हमारे खाने के लिए फसाह तैयार करो उन्होंने उससे पूछा तु कहा चाहता है कि हम तैयार करें उसने कहा देखो नगर में प्रवेश करते ही एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम मिलेगा जिस घर में वो जाए तुम उसके पीछे चले जाना उस घर के स्वामी से कहो कि गुरू तुझ से कहता है कि वो पाहुन्शाला कहा है जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसाह खाऊं वो तुम्हें एक सजी सजाई बड़ी अटारी दिखा देगा वहां तैयारी करन उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसाह तैयार किया जब घड़ी पहुची तो वो प्रेरितों के साथ भोजन करने बैठा और उसने उनसे कहा मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले ये फसाह तुम्हारे साथ खाऊं क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि जब तक वो परमेश्वर के राज्य में पूरा न हो तब तक मैं उसे कभी न खाऊंगा तब उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और कहा इसको लो और आपस में बाट लो क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि जब तक परमेश्वर का राज्य न आए तब तक मैं दाखरस अब से कभी न पीऊंगा फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके तोड़ी और उनको ये कहते हूँ दी के ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है मेरे स्मरण के लिए यही किया करो इसी रिती से उसने बियारी के बाद कटोरा भी ये कहते हुए दिया के ये कटोरा मेरे उस लोहू में जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है नई वाचा है पर देखो मेरे पकड़वाने वाले का हाथ मेरे साथ मेज पर है क्योंकि मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके लिए ठहराया गया है जाता ही है पर हाए उस मनुष्य पर जिसके द्वारा वो पकड़वाया जाता है तब वे आपस में पूष्टाश करने लगे के हम में से कौन है जो ये काम करेगा उनमें ये बाद विवाद भी हुआ के हम में से कौन बड़ा समझा जाता है उसने उनसे कहा अन्य जातियों के राजा उन पर प्रभुता करते हैं और जो उन पर अधिकार रखते हैं वे उपकारक कहलाते हैं परन्तु तुम ऐसे न होना वरन जो तुम में बड़ा है वो छोटे की नाई और जो प्रधान है वो सेवक के नाई बने क्योंकि बड़ा कौन है वो जो भोजन पर बैठा या वो जो सेवा करता है क्या वो नहीं जो भोजन पर बैठा है पर मैं तुम्हारे बीच में सेवक के नाई हूँ परन्तु तुम वो हो जो मेरी परिक्षाओं में लगातार मेरे साथ रहे और जैसे मेरे पिता ने मेरे लिए एक राज्य ठहराया है वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ठहराता हूँ कि तुम मेरे राज्य में मेरी मेज पर खाओ पियो वरन सिंहासनों पर बैठ कर इसराइल के बाहर गोत्रों का नियाए करो शमोन हे शमोन देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है कि गेहूं की नाई फटके परन्तु मैंने तेरे लिए बिनती की कि तेरा विश्वास जाता न रहे और जब तु फिरे तो अपने भाईयों को स्थिर करना उसने उससे कहा हे प्रभु मैं तेरे साथ बंदिग रह जाने वरन मरने को भी तयार हूँ उसने कहा हे पतरस मैं तुझसे कहता हूँ कि आज जब तक तू तीन बार मेरा इनकार न कर लेगा कि मैं उसे नहीं जानता मुर्ग बांग न देगा और उसने उनसे कहा कि जब मैंने तुम्हें बटूए और जोली और जूते बिना भेजा था तो क्या तुमको किसी वस्तू की घटी हुई थी उन्होंने कहा किसी वस्तू की नहीं उसने उनसे कहा परंतू अब जिसके पास बटूआ हो वो ले और वैसे ही जोली भी और जिसके पास तलवार न हो वो अपने कपड़े बेच कर एक मोल ले क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि ये जो लिखा है कि वो अपराधियों के साथ गिना गया उसका मुझ में पूरा होना अवश्य है क्योंकि मेरे विशय की बातें पूरी होने पर हैं उन्होंने कहा हे प्रबु देख यहाँ दो तलवारे है उसने उनसे कहा बहुत है तब वो बाहर निकल कर अपनी रीती के अनुसार जैतुन के पाहड पर गया और चेले उसके पीछे हो लिए उस जगे पहुँचकर उसने उनसे कहा प्रार्थना करो कि तुम परिक्षा में और वो आप उनसे अलग एक धेला फेंकने के टप्पे पर गया और घुटने टेकर प्रार्थना करने लगा यह पिता यदि तू चाहे तो इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले तो भी मेरी नहीं परन्तु तेरी ही इच्छा पूरी हो तब स्वर्ग से एक दूत उसको दिखाई दिया जो उसे सामर्थ देता था और वो अत्यन्त संकट में व्याकुल होकर और भी हृदय वेदना से प्रार्थना करने लगा उसका पसीना मानो लोहू की बड़ी बूंदों की न्याई भूमी पर गिर रहा था तब वो प्रार्थना से उठा और अपने चेलों के पास आकर उन्हें उदासी के मारे सोता पाया और उसने कहा क्यूं सोते हो उठो प्रार्थना करो कि परिक्षा में न पड़ो वो ये कही रहा था कि देखो एक भीड आई और उन बारों में से एक जिसका नाम यहूदा था उनके आगे आगे आ रहा था ये यिशू के पास आया कि उसका चुमा ले यिशू ने उससे कहा हे यहूदा क्या तू चुमा लेकर मनुष्य के पुत्र को पकडवाता है उसके साथियों ने जब देखा कि क्या होने वाला है तो कहा हे प्रभू क्या हम तलवार चलाएं और उन में से एक ने महायाजक के दास पर चला कर उसका दाहिना कान उड़ा दिया इस पर हीशु ने कहा अब बस करो और उसका कान छू कर उसे अच्छा किया तब हीशु ने महायाजकों और मंदिर के पहरूं के सरदारों और पुर्णियों से जो उस पर चड़ाए थे कहा क्या तुम मुझे डाकू जानकर तलवारें और लाठियां लिये हुए निकले हो जब मैं मंदिर में हर दिन तुम्हारे साथ था तो तुम ने मुझे पर हाथ न डाला पर ये तुम्हारी घड़ी है और अंदकार का अधिकार है फिर वे उसे पकड़ कर ले चले और महायाजक के घर में लाए और पत्रस दूर ही दूर उसके पीछी पीछी चलता था और जब वे आंगन में आग सुलगा कर इकठे बैठे तो पत्रस भी उनके बीच में बैठ गया और एक लॉंडी उसे आग के उज्याले में बैठे देख कर और उसकी ओर ताक कर कहने लगी ये भी तो उसके साथ था परन्तु उसने ये कहकर इनकार किया के हे नारी मैं उसे नहीं जानता थोड़ी देर बाद किसी और ने उसे देख कर कहा तू भी तो उनी में से है पत्रस ने कहा हे मनुष्य मैं नहीं हूँ कोई घंटे भर के बाद एक और मनुष्य द्रिडता से कहने लगा निश्च ये भी तो उसके साथ था क्योंकि ये गलीली है पत्रस ने कहा हे मनुष्य मैं नहीं जानता कि तू क्या कहता है वो कही रहा था कि तुरंत मुर्ग ने बांग दी तब प्रभू ने घूम कर पत्र की ओर देखा और पत्रस को प्रभू की वो बात याद आई जो उसने कही थी कि आज मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वो बाहर निकल कर फूट फूट कर रूने लगा जो मनुष्य ये शु को पकड़े हुए थे वे उसे ठठों में पूछा कि भविष्यवारी करके बता कि तुझे किसने मारा और उन्होंने बहुत सी और भी निंदा की बातें उसकी विरोध में कही जब दिन हुआ तो लोगों ने पुर्निये और महायाजक और शास्त्री इकठे हुए और उसे अपनी महासभा में लाकर पूछा यदी तुमसे कहूं तु प्रतीती न करोगे और यदी पूछू तो उत्तर न दोगे परन्तु अब से मनुष्य का पुत्र सर्वशक्तीमान परमेश्वर की दाहिनी और मैठा रहेगा इस पर सब ने कहा तो क्या तु परमेश्वर का पुत्र है उसने उनसे कहा तुम आप ही कहते हो क्योंकि मैं हूँ तब उन्होंने कहा अब हमें गवाई का क्या प्रयूजन है क्योंकि हमने आप ही उसके मुझ से सुन लिया है अध्य है तेश तब सारी सभा उठकर उसे पीला तुसके पास ले गई और वे ये कहकर उस पर दोश लगाने लगे के हमने इसे लोगों को बहकाते और कैसर को कर देने से मना करते और अपने आपको मसी कहते हुए सुना है पीला तुसने उससे पूछा क्या तू यहुदियों का राजा है उसने उसे उत्तर दिया के तू आप ही कह रहा है तब पिलात उसने महायाजकों और लोगों से कहा मैं इस मनिश्य में कुछ दोश नहीं पाता पर वे और भी द्रड़ता से कहने लगे ये गलील से लेकर यहां तक सारे यहूदियों में उपदेश दे दे कर लोगों को उकसाता है ये सुनकर पिलात उसने पूछा क्या ये मनिश्य गलीली है और ये जानकर कि वो हेरोदेश की रियासत का है उसे हेरोदेश के पास भेज दिया क्योंकि उन दिनों में वो भी यरुशलेम में था हेरोदेश येश्यू को देखकर बहुत ही प्रसन्न हुआ क्योंकि वो बहुत दिनों से उसको देखना चाहता था इसलिए कि उसके विशे में सुना था और उसका कुछ चिन्न देखने की आशा रखता था वो उससे बहुतेरी बातें पूछता रहा पर उसने उसको कुछ भी उत्तर न दिया और महायाजक और शास्त्री खड़े हुए तन मन से उस पर दोश लगाते रहे तब हेरोदेश ने अपने सिपाहियों के साथ उसका अपमान करके ठटों में उड़ाया और भड़कीला वस्त्र पहना कर उसे पीलातुस के पास लोठा दिया उसी दिन पीलातुस और हेरोदेश मित्र हो गए इसके पहले वे एक दूसरे के बैरी थे पीलातुस ने महायाजकों और सरदारों और लोगों को बुला कर उनसे कहा तुम इस मनिश्य को लोगों को बहकाने वाला ठहरा कर मेरे पास लाए हो देखो मैंने तुम्हारे सामने उसकी जाच की पर जिन बातों का तुम उस पर दोश लगाते हो उन बातों के विशे में मैंने उसमें कुछ भी दोश नहीं पाया है ना हैरोदस ने क्योंकि उसने उसे हमारे पास लोटा दिया है देखो उससे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि वह मनश्य दंड के योग के पाया जाए इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ तब सब मिलकर चिलाओ ठेके इसका काम तमाम कर और हमारे लिए बरअब्बा को छोड़ दे वो किसी बलवे के कारण जो नगर में हुआ था और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था पर पीलात उसने यीशु को छोड़ने की इच्छा से लोगों को फिर समझाया परंतु उन्होंने चिला कर कहा उसे ग्रूस पर चड़ा ग्रूस पर उसने तीस सी बार उन से कहा क्यों उसने कौन सी बुराई की है मैंने उसमें मित्यू के दंड के योग्य कोई बात नहीं पाई इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ परंतु वे चिला कर पीछे पढ़ गे के वो ग्रूस पर चहाया जाए और उनका चिलाना प्रबल हुआ सो पिलात उसने आग्या दी कि उनकी बिनती के अनुसार किया जाए और उसने उस मनुष्य को जो बलबे और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था और जिसे वे चाहते थे छोड़ दिया और यिशू को उनकी इच्छा के अनुसार सौप दिया जब वे उसे लिये जाते थे तो उन्होंने शमौन नाम एक कुरैनी को जो गाउं से आ रहा था पकड़ कर उस पर टूस लाद दिया के उसे यिशू के पीछे ले चले लोगों की बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और बहुत से स्त्रियां भी जो उसके लिए छाती पीठती और विलाब करती थी यिशू ने उनकी ओर फिर कर कहा हे यरुशलेम की पुत्रियों मेरे लिए मत रो परन तू अपने और अपने बालकों के लिए रो वे दिनाते हैं जिनमें कहेंगे धन्य हैं वे जो बांज हैं और वे गरब जो नजने और वे स्तन जिनोंने दूद न पिलाया उस समय वे पहाडों से कहने लगेंगे की हम पर गिरो और तीलों से की हमें ठाप लो क्योंकि जब वे हरे पेड के साथ ऐसा करते हैं तो सूखे के साथ क्या कुछ न किया जाएगा वे और दो मनुष्यों को भी जो कुकर्मी थे उसके साथ घात करने को ले चले जब वे उस जगह जिसे खोपड़ी कहते हैं पहुचे तो उन्होंने वहाँ उसे और उनको कर्मियों को भी एक को दाइनियों दूसरे को बाईयों प्रूसों पर चले तब यूश्यों ने कहा हे पिता इने एक शमा कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं और उन्होंने चिठीय डाल कर उसके कपड़े बाट लिये लोग खड़े खड़े देख रहे थे और सतार भी ठठा करके कहते थे कि इसने औरों को बचाया यदि ये परमेश्वर का मसी है और उसका चुना हुआ है तो अपने आपको बचा ले सिपाही भी पास आकर उसका सिर्का देकर उसका ठठा करके कहते थे यदि तू यहूदियों का राजा है तो अपने आपको बचा और उसके उपर एक पत्वी लागा था ये यहूदियों का राजा है जो कुकरमी लटकाए गए थे उन्हें से एक ने उसकी मिंदा करके कहा क्या तू मसी नहीं तो फिरभ ने आपको और हमें बचा रहे हैं इस पर दूसरे ने उसे डाइट करगा क्या तू परमिश्वर से भी नहीं डरता तू भी तो वही दंग पा रहा है हम तो नायानु सा दंड पा रहे हैं क्योंकि हम अपने कामों का ठीक फलपा रहे हैं, फ़र इसने खोल अनुचित काम नहीं किया। तब उसने कहा, जब तु अपने राज्य में आए, तो मेरी सुधी लेना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, कि आज ही तु मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा। और लगभग दो पहर से तीसरे पहर तक सारे देश में अंधिहारा चाया रहा। और सूर्य का उजयाला जाता रहा। और मंदिर का परदा बीच से फट गया। और येशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, ये पिता, मैं अपनी आत्मा तेरे हातों में सौपता हूँ। और ये कहकर प्राण छोड़ दिये। सूबेदार ने जो कुछ हुआ था देखकर परमेश्वर की बढ़ाई की और कहा, निश्चय ये मनुष्य धर्मी था। और भीड जो ये देखने को इकठी हुई थी, इस घटना को देखकर छाती पीटती हुई लोट गए। और उसके सब जान पहचान और जो इस्तरियां गलील से उसके साथ आई थी, दूर खड़ी हुई ये सब देख रही थी। और देखो, यूसुफ नाम एक मंत्री जो सज्जन और धर्मी पुरुष्ट था, वो उनके विचार और उनके इस काम से प्रसन्न ना था। जान में खोदी हुई थी, और उसमें कोई कभी न रखा गया था। वो तयारी का दिन था, और सब्त का दिन आरंभ होने पर था। उन स्त्रियों ने जो उसके साथ गलील से आई थी, पीछे पीछे जाकर उस कब्र को देखा, और ये भी कि उसकी लोथ किस रीती से रखी गई है। और लोटकर सुगंधित वस्तुएं और इत्र तयार किया, और सब्त के दिन तो उन्होंने आज्या के अनुसार विश्राम किया। अध्याय चौबिस उनके पास आखड़े हुए, जब वे डर गहीं और धर्ती की ओर मुँ जुकाए रहीं, तो उन्होंने उनसे कहा। तुम जीते को मरहूं में क्यों ढूंडती हो, वो यहां नहीं, परं तुम जी उठा है। स्मरन करो, उसने कलीर में रहते हुई तुम से कहा था, कि अवश्य है कि मरुश्य का पुत्र पापियों के हाथ में पकड़वाया जाए, और कुरूस पर चड़ाया जाए, और तीसरे दिन जी उठे। तब उसकी बातें उनको स्मरन आई और कबर से लौट कर, उन्होंने उन 11 को और सब को ये सब बाते कह सुनाई। जिनोंने प्रेडतों से ये बाते कहीं, वे मरियम, मक दलीनी, और योएन्ना, और याकूब की माता मरियम, और उसके साथ की और इस्तियां भी थी। परंतों उनकी बातें उन्हें कहानी सी समझ पड़ी और उन्होंने उनकी प्रतीती ना की तब पत्रस उठकर कबर पर दोड़ गया और छुक कर केवल कपड़े पड़े देखे और जो हुआ उससे अचंभा करता हुआ अपने घर चला गया देखो उसी दिन उनमें से दो जन एमाउस नाम एक गाम को जा रहे थे जो यरुशलेम से कोई साथ मिल की दूरी पर था और वे इन सब बातों पर जो हुई थी आपस में बातचीत करते जा रहे थे और जब वे आपस में बातचीत और पूश्टाश कर रहे थे तो येशु आप पास आकर उनके साथ हो लिया परंतु उनकी आखें ऐसी बंद कर दी गई थी कि उसे पहचान न सके उसने उनसे पूछा ये क्या बाते हैं? वे उदास से खड़े रह गए ये सुनकर उनमें से किलियु पास नाम के व्यक्ति ने कहा क्या तू येरुशलेम में अकेला परदेसी है? जो नहीं जानता कि इन दिनों में उसमें क्या क्या हुआ है? उसने उनसे पूछा कौन सी बाते हैं? उन्होंने उससे कहा येशु नासरी के विशे में जो परमेश्वर और सब लोगों के निकट काम और वचन में सामर्थी भविश्चद वक्ता था महायाजकों और हमारे सरदारों ने उसे पकड़वा दिया कि उस पर मृत्यू की आग्या दी जाए और उसे क्रूस पर चड़वाया परन्तो हमें आशा थी कि यही इस्राइल को छुड़कारा देगा इन सब बातों के सिवाए इस खटना को हुए तीसरा दिन है और हम में से कई स्त्रियों ने भी हमें आश्चरे में डाल दिया है जो भोर को कबर पर गई थी और जब उसकी लोत ना पाई तो ये कहते हुए आई कि हमने स्वर्ग दूतों का दर्शन पाया जिनोंने कहा कि वो जीवित है तब हमारे साथियों में से कई एक कबर पर गए और जैसा स्त्रियोंने कहा था वैसा ही पाया प्रन्तु उसको ना देखा तब उसने उनसे कहा हे निर्बुद्ध्यों और भविश्य द्वक्ताओं की सब बातों पर विश्वास करने में मंद मत्यों क्या अवश्चन था कि मसिह ये दूख उठा कर आपनी महिमा में प्रवेश करे तब उसने मूसा से और सब भविश्य द्युक्ताओं से आरंब करके सारे पवित्र शास्त्रों में से अपने विश्य में की बातों का अर्थ उन्हें समझा दिया इतने में वे उस गाम के पास पहुँचे जहां वे जा रहे थे और उसके ढंग से ऐसा जान पड़ा कि वो आगे बढ़ा चाहता है परन्तु उन्होंने ये कहकर उसे रोका कि हमारे साथ रह क्योंकि संध्या हो चली है और दिन अब बहुत धल गया है तब वो उनके साथ रहने के लिए भीतर गया जब वो उनके साथ भोजन करने बैठा तो उसने रोटी लेकर धन्यवाद किया और उसे तोड़ कर उनको देने लगा तब उनकी आखें खुल गई और उन्होंने उसे पहचान लिया और वो उनकी आखों से छिप गया उन्होंने आपस में कहा जब वो मार्ग में हमसे बाते करता था और पवित्र शास्त्रा अर्थ हमें समझाता था तो क्या हमारे मन में उत्तेजना नाउत बन हुए वे उसी घड़ी उठकर जरुशलेम लोट गए और उन ग्यारें और उनके साथियों को इकठे पाया वे कहते थे प्रभू सचमुच जी उठा है और शमोन को दिखाई दिया है तब उन्होंने मार्क की बातें उन्हें बता दी और ये भी कि उन्होंने उसे रोटी तोड़ते समय क्यों कर पहचाना वे ये बातें कही रहे थे कि वो आप ही उनके बीच में आखड़ा हुआ और उनसे कहा तुम शान्ती मिले परन्तूबे घबरा गए और डर गए और समझे कि हम किसी भूत को देखते हैं उसने कहा क्यों घबराते हो और तुम्हारे मन में क्यों संदेह उठते हैं मेरे हाथ और मेरे पाउं देखो कि मैं वही हूँ मुझे चूकर देखो आत्मा के हड़ी मांस नहीं होता जैसा मुझ में देखते हो ये कहकर उसने उन्हें अपने हाथ पाउं दिखाए जब आनंद के मारे उनको प्रतीती न हुई और वे आश्चरे करते थे तो उसने उनसे पूछा क्या यहां तुम्हारे पास कुछ भोजन है उन्होंने उसे भूनी मचली का टुकड़ा दिया उसने उसे लेकर उनके सामने खाया फिर उसने उनसे कहा यह मेरी वे बाते हैं जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी कि अवश्य है कि जितनी बातें मूसा की व्यवस्था और भविश्य द्वक्ताओं और भजनों की पुस्तकों में मेरे विशय में लिखी हैं सब पूरी हूँ तब उसने पवित्र शाष्त्र बूजने के लिए उनकी समझ खोल दी और उनसे कहा यो लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मरे हुओं में से जी उठेगा और यरुशलेम से लेकर सब जातियों में मन फिराव का और पापों की क्षमा का प्रचार उसी के नाम से किया जाएगा तुम इन सब बातों के गवाह हो और देखो जिसकी प्रतिक्या मेरे पिता ने की है मैं उसको तुम पर उतारूँगा और जब तक स्वर्ग से सामर्थ न पाओ तब तक तुम इसी नगर में ठहरे रहो तब वो उन्हें वैत निहा तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठा कर उन्हें आशीश दी उन्हें आशीश देते हुए वो उनसे अलग हो गया और स्वर्ग पर उठा लिया गया वे उसको दंडवत करके बड़े आनंद से यरुशलेम को लौट गए और लगातार मंदिर में उपस्तित होकर परमेश्वर की स्तुति किया करते थे करवाल झाल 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 झाल